सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहाँ पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज हम आपके लेके आए हैं एक प्री बोर्ड। आप सब जानते हैं कि हम लोग ऑफलाइन पढ़ाते हैं और बहुत सारे बच्चों के बहुत अलग-अलग लेवल के प्री बोर्ड्स हो रहे हैं। कुछ बहुत आसान पेपर आ रहे हैं और कुछ बहुत डिफिकल्ट और कुछ एवरेज। लेकिन आज हम आपके लिए लेवल वन का पेपर लेके आए हैं। मैम आपको बताएँगे लेवल वन क्या है और फिर हम इसे कहां तक लेके जाएँगे।
फर्स्ट ऑफ ऑल हेलो मेरे प्यारे प्यारे चुन्नू। तो ये लेवल वन का पेपर है और ये इसीलिए है ताकि हमें पता चले कि आप ये पेपर अच्छे से सॉल्व कर पा रहे हो या नहीं, और अगर कर पा रहे हो तो कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पा रहे हो और आपके कितने नंबर बन रहे हैं। तो धीरे धीरे करके हम इसे लेवल वन से लेवल फाइव तक लेकर जाएँगे। अगर आप शुरुआत में अच्छा पेपर सॉल्व करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका सिलेबस अभी स्कूल में पूरा नहीं हुआ है या हो चुका है बट वो थोड़ा सा अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं। तो this paper consist of most easy questions only. तो ये इजी लेवल से लेकर मॉडरेट और फिर डिफिकल्टी लेवल तक हम जब जाएँगे तो आपकी तैयारी पूरी पक्की हो जाएगी।
और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम जब पूरा पेपर सॉल्व कर देंगे, सारे के सारे क्वेश्चन, बायो वाले सवाल मैम संभालेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैं कराऊँगा, तो लास्ट में आपको कमेंट सेक्शन पे जरूर लिखना है कि अगर ये आपके स्कूल का पेपर होता तो आपके कितने मार्क्स आते हैं। इससे हमें आइडिया होगा कि जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारे वीडियोस देखते हैं, उनका अभी पढ़ाई का लेवल क्या चल रहा है और हमें लेवल टू पे कैसा पेपर लेके आना है। अगर आप में से मोस्ट ऑफ the बच्चे कहते हैं कि सर हमारे अस्सी प्रतिशत मार्क्स आ गए, तो हम लेवल टू ही थोड़ा सा ज्यादा मुश्किल कर देंगे। बट अगर आप लोग कहते हो कि नहीं यार सेवेंटी सिक्सटी परसेंट ही आए हैं, तो फिर लेवल टू जो होगा वो थोड़ा सा एक दो पॉइंट मुश्किल होगा, मतलब वो हम खुद मैनेज कर लेंगे। तो इसके लिए ये कमेंट करना बहुत जरूरी होगा। बाकी चलो पेपर सॉल्व करते हैं, ठीक है मैम? ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं बेटा। बहुत प्यारा पेपर है, बहुत आसान पेपर है और क्वेश्चन जैसी स्क्रीन पे आए कोशिश करना कि वीडियो को पॉज करके आप खुद से उसको बनाने की भी कोशिश करें। चलो, तो सबसे पहला सवाल आता है हमारे पास, a combination reaction take place in the following experiment setup. तो आपको यहाँ पे कॉम्बिनेशन रिएक्शन दे रखी है। यहाँ पे हमारे पास है कैल्शियम ऑक्साइड। मुझे लगता है फर्स्ट चैप्टर की कॉम्बिनेशन रिएक्शन की ये सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन ही है, और जब भी कोई कॉम्बिनेशन रिएक्शन पूछता है बच्चों के दिमाग में ज्यादातर यही वाली रिएक्शन आती है, आप सबको पता है, जिसमें हीट निकलती है, चूने को पानी में डाल दिया। तो which of the following is true about the reactant and product? Reactant is hot, product is cold, गलत है। Reactant and products do not show any change in temperature, गलत है। Reactants are cold and after the reaction there is an apparent rise in the temperature, ये बिल्कुल सही है because heat का लॉस होता है। And there is colour change, गलत है। तो यहाँ पे आपको पता है हीट रिलीज होती है, बहुत आसान। आइडेंटिफाई, मैं बहुत बार बोल चुका हूं कि आइडेंटिफिकेशन के ऊपर एक सवाल आएगा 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 आएगा। लास्ट ईयर एटी ट्वेंटी रूल में ये बोला था और इस बार भी बोल रहा हूं। Identify the decomposition reaction among the following. बेटा डिकम्पोजिशन रिएक्शन कौन, जिसका प्रोडक्ट क्या होता है मल्टीपल, लेकिन रिएक्टेंट कितने होते हैं एक, तो ये तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन है।
ये भी कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, ये डिकम्पोजिशन है और ये काइंड ऑफ डिस्प्लेसमेंट है। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ जाता है। बहुत सिंपल है। Equal length of magnesium ribbon को लिया गया दो चीजों में, एक एच टू एस ओ फोर और एक विनेगर। एनसीईआरटी का सवाल है, भाषा चेंज कर दिए। एनसीईआरटी में क्या था, एसिटिक एसिड लिया गया था और सल्फ्यूरिक एसिड लिया गया था और मैग्नीशियम रिबन डाला था। यहाँ पे क्या किया है देखो, हमने मैग्नीशियम रिबन को लिया, एच टू एस ओ फोर जो कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, और विनेगर जिसके अंदर एसिटिक एसिड होता है, बहुत वीक एसिड है, दोनों में डाला। अब ऑप्शन पढ़ेंगे, लेकिन हमें पता है कि एच टू एस ओ फोर के साथ मैग्नीशियम रिबन बहुत विगरसली रिएक्ट होगा, लार्ज अमाउंट में हाइड्रोजन गैस बनाने वाला है। Which of the following is true for the reaction? Tube B shows more vigorous reaction, नहीं, ट्यूब बी में तो विनेगर है। Tube A shows more vigorous reaction, uh, with evolution of gas, ये सही लग रहा है। बी में रिएक्शन नहीं होगी, uh, tube A react but there is no, नहीं नहीं नहीं, तो आंसर आप सबको पता है बी है, बिकॉज सारे मेटल्स एसिड के साथ रिएक्ट होते हैं सिवाय कॉपर के, सिल्वर के, प्लैटिनम के, गोल्ड के, ये सारे मेटल्स के, तो बी आंसर है। Bee sting causes intense pain. जब भी आपको कोई मधुमक्खी काटती है या ऐसा कोई भी इंसेक्ट काटता है तो आपको पता है वो आपकी बॉडी में फॉर्मिक यानी कि मिथेनोइक, बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, फॉर्मिक और मिथेनोइक एसिड एक ही बात है। और अगर आपने कार्बोनेट्स कंपाउंड पढ़ लिया तो अब तो आप इसका फॉर्मूला भी जानते हो। फॉर्मूला क्या होता है भैया, एच सी ओ ओ एच। तो फॉर्मिक एसिड या मिथेनोइक एसिड ये आपकी बॉडी में छोड़ देता है। Rubbing baking soda, baking soda एक बेस है और वो इस एसिड को क्या कर देता है, न्यूट्रलाइज। बहुत बेसिक सवाल है। इंसेक्ट स्टिंग इज बेसिक, गलत बात है। इंसेक्ट स्टिंग कंटेन्स एल्कली, गलत बात है। Insect sting contain formic acid which is neutralised by baking soda, but अगला ऑप्शन भी पढ़ना होता है। इंसेक्ट की स्टिंग इरिटेट्स द स्किन, हाँ ये बात ठीक है, बट बेकिंग सोडा क्यों लगाया जाता है ये पूछा है आपसे, तो आंसर सी है। ठीक है भाई, चलिए। अब metal A is stored under kerosene. अब केरोसिन के अंडर स्टोर करने वाला जिसको आप जानते हो वो कौन है, सोडियम है, है ना भाई। बाकी when a small piece of it is left open, uh, in air it catches fire. देखो मैं आपको ना एक सच बात बताता हूं, हवा में रखने पे ये बहुत जल्दी आग तो नहीं पकड़ता है अनटिल अनलेस वहां पे मॉइस्चर बहुत ज्यादा अवेलेबल ना हो, बट ठीक है आग पकड़ रहा है, यहाँ पे सवाल है। पानी में डालने के बाद ये आग मेनली पकड़ता है। When the product is dissolved in water it turns red litmus to blue, होना ही है क्योंकि सोडियम हवा में रिएक्ट होके क्या बनाता है, सोडियम ऑक्साइड, और मेटल के जो ऑक्साइड होते हैं ये बेसिक होते हैं, ये बेसिक होते हैं। अब आयरन, एल्यूमिनियम, जिंक ये सब मेटल है, लेकिन ये इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो आग पकड़ लेता है, तो यहां पे आंसर सोडियम है। मेरे हिसाब से इतना ही क्वेश्चन अगर दे देते तो भी आंसर हमें सोडियम मिल जाता, आगे का कोई काम ही नहीं था। बहुत आसान पेपर है बेटा, बहुत आसान, लेवल वन चल रहा है। चलिए, लिक्विड नॉन मेटल कौन है? अब यहाँ पे ना जब बच्चा लिक्विड देखता है, लिक्विड, तो वो मरकरी पे टिक कर देता है, और ये सच्चाई है। ये क्वेश्चन अगर आप सीधा देखोगे ना तो लिक्विड देखते ही आप मरकरी को टिक कर देते हो, पता नहीं क्यों, साइकोलॉजिकल बात है, बट यहाँ पे नॉन मेटल बोला है, और दुनिया का एक लौता नॉन मेटल जो कि लिक्विड है वो कौन सा है भैया? ब्रोमीन है। तो यहाँ पे आंसर मरकरी नहीं आएगा, ब्रोमीन आएगा, बिल्कुल सही। Metal X which is used in thermite reaction, thermite reaction में हम लोग मेटल एक्स कौन सा यूज करते हैं? तो आंसर है aluminium. When heated with oxygen produces a compound Y which is an amphoteric oxide. तो आपको पता है मेटल एल्यूमिनियम इस्तेमाल होता है थर्माइट रिएक्शन में किसके साथ? आयरन ऑक्साइड के साथ। आयरन बनाता है वह पिघला हुआ, फिर उसको वेल्डिंग वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पे एल्यूमिनियम जो है उसको हम किससे रिएक्ट करवा रहे हैं? ऑक्सीजन से। तो आपको क्या मिलेगा? A L two O three मिलेगा, A L two O three जो कि वाई है और जो कि एम्फोटेरिक नेचर का भी होता है। वैसे एम्फोटेरिक नेचर का जिंक ऑक्साइड भी होता है, ध्यान रखिएगा। तो ऑब्वियसली बात है एक्स हो गया एल्यूमिनियम और वाई हो गया एल्यूमिनियम ऑक्साइड। मुझे याद है एक बार एक बच्चे के पेपर में सेम सवाल आया था और वहाँ पे ऑप्शन दो में एल्यूमिनियम था, बट एक में उन्होंने एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला ए एल ओ और एक में A L two O three लिखा हुआ था। इसका मतलब है कभी-कभार फॉर्मूले के रिस्पेक्ट से भी आपसे सवाल पूछ ले जाएँगे, तो फॉर्मूला आना चाहिए, बहुत बेसिक बात है। चलिए ठीक है मैम, बायो के कुछ एमसीक्यूज आ गए हैं। हाँ जी, हाँ जी,
चलो let's start biology now. Now पहला क्वेश्चन जो बायोलॉजी से इस पेपर में वो ये है कि oxygen liberated during photosynthesis comes from, option है water, chlorophyll, carbon dioxide, glucose. तो अगर थोड़ा सा भी कॉमन सेंस लगाओगे ना, और मान लो किसी बच्चे को बिल्कुल भी फोटोसिंथेसिस का कुछ नहीं पता, पी भी नहीं पता है फोटोसिंथेसिस का, फिर भी मैं तुम्हें एक ट्रिक बताती हूँ कि तुम थोड़ा सा भी कॉमन सेंस अपना I Q use करके इस क्वेश्चन को एलिमिनेशन टेक्निक से भी सॉल्व कर सकते हो। अगर हम बात करें कार्बन डाइऑक्साइड की, तो कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीजन कहाँ से आएगा? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का तो वो हो रहा है ना, ऑक्सीडेशन रिडक्शन का प्रोसेस, वो बाद में होगा। क्लोरोफिल में ऑक्सीजन कहाँ से आएगा? ग्लूकोज में ऑक्सीजन कहाँ से आएगा? ग्लूकोज तो एक प्रोडक्ट है जो बाद में बनता है। तो वाटर विल बी अवेलेबल, और वहाँ से जब वाटर की स्प्लिटिंग होती है क्लोरोफिल पिगमेंट में आने के बाद, तब जाके उस स्प्लिटिंग की वजह से हाइड्रोजन अलग हो जाता है और ऑक्सीजन अलग हो जाता है। वही ऑक्सीजन फिर यूज्ड अप होता है, वो जाके कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिक्स होगा और फिर ग्लूकोज बनेगा। ठीक है, C six H twelve O six, done. चलो उसके बाद आगे चलते हैं हम अगले क्वेश्चन में।
This is which part of alimentary canal receives the bile from the liver. तो लिवर से बाइल रिलीज हो रहा है, वो स्टोर हो रहा है गॉल ब्लैडर में, और पैनक्रिया से पैनक्रियाटिक जूस निकल रहे हैं। तो हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट नाम का एक डक्ट होता है जहाँ से बाइल और पैनक्रियाटिक जूस दोनों निकल रहा होता है और एक कॉमन बाइल डक्ट में से आ रहा होता है। पर आ कहाँ रहा होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन के पहले पार्ट यानी कि ड्यूडेनम में, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन। कुछ सोचने समझने की जरूरत नहीं है, इसोफेगस हो ही नहीं सकता, वो आपका फूड फूड पाइप है। स्टमक का आपके बाइल से कोई रिलेशन ही नहीं है क्योंकि आपके स्टमक में एच सी एल एंड, uh, बाकी के डाइजेस्टिव एंजाइम्स वर्क कर रहे हैं। लार्ज इंटेस्टाइन तो बहुत आगे की बात हो गई, पहले तो हमें स्मॉल इंटेस्टाइन में ही मेजर रीअब्जॉर्प्शन, अब्जॉर्प्शन और डाइजेशन कंप्लीट करवाना है। तो यहाँ पर small intestine will be the right answer. बहुत इजी पेपर है ये, इसमें कुछ करने की ज़रूरत भी मुझे फील नहीं हो रही है। मतलब छोटे-छोटे बच्चे, अब ये वाला क्वेश्चन सर छोटे बच्चे भी कॉटलिडन, प्लूम्यूल, रेडिकल सब जानते हैं। So in the figure the parts A, B and C are sequentially. आप लोगों को पता होना चाहिए कि जब एक छोटा सा एम्ब्रियो बन रहा होता है ना, तो मेजर जो फूड स्टोरेज वाला पार्ट होता है वो होता है कॉटलिडन का, ताकि उस फूड को जो एम्ब्रियो है वो कंज्यूम करे और अपने आप को ग्रो कराए एज शूट एंड रूट। तो आप देखकर ही समझ जाओगे कि फूड स्टोर तो भाई भंडार घर, हमारा किचन कितना बड़ा सा होता है, भंडारी है ना, बड़ा सा ये जो स्ट्रक्चर है दिस इज कॉटलिडन। और अगर शूट है तो शूट तो ऊपर की तरफ जाएगा, तो सी तो हो नहीं सकता, होगा क्या, ए होगा। और रूट है, रूट नीचे की तरफ ग्रो करेगा तो ए तो हो नहीं सकता, होना सी ही है। तो बहुत ही ज्यादा इजी है, कुछ भी नहीं है इसमें। A will be, uh, plumule, B is cotyledon and C is radicle, so C option will be the right one. बहुत इजी, कुछ नहीं है इसमें। Zygote which has an X chromosome inherited from the father will develop into a. अब ध्यान से सुनना कि जब जो फादर होते हैं ना, वो दो तरीके के क्रोमोसोम्स प्रोड्यूस करते हैं, मतलब दो तरीके के गैमीट्स प्रोड्यूस करते हैं, एक्स और वाई। और मदर सिर्फ एक ही तरीके का एक्स क्रोमोसोम प्रोड्यूस करेगी, मतलब गैमीट्स में सिर्फ और सिर्फ एक्स क्रोमोसोम्स ही होंगे। मेल्स में जो गैमीट होगी यानी कि स्पर्म होंगे, 50% एक्स क्रोमोसोम्स वाले होंगे, 50% वाई क्रोमोसोम्स वाले होंगे। तो अगर फादर का एक्स क्रोमोसोम मदर के एक्स क्रोमोसोम के साथ फर्टिलाइज हो जाता है तो obviously there will be a girl child. फिर वही गर्ल चाइल्ड के जब गैमीट्स बनेंगे तो एक्स और एक्स हो जाएगा और सिर्फ और सिर्फ एक्स क्रोमोसोम वाले ही गैमेट्स बनेंगे। सो दिस गोज ऑन, मतलब फीमेल के पास डबल एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, मेल के पास एक्स एंड वाई क्रोमोसोम्स होते हैं। और जब स्पर्मेटोजेनेसिस या फिर oogenesis यानी कि स्पर्म का फॉर्मेशन या फिर ओवा का फॉर्मेशन हो रहा होता है तो स्पर्म में 50% स्पर्म्स एक्स क्रोमोसोम्स वाले हो जाते हैं क्योंकि मियोसिस हो रही होती है उनमें, और 50% वाई क्रोमोसोम्स हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है ना कि अगर कोई जाइगोट है जिसके पास फादर से एक्स क्रोमोसोम आया हुआ है तो definitely it will be a girl child. So B option is the right one. इतना इजी, इतना सिंपल क्वेश्चन, मुझे लगता है कि बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री का आई कांट से, लेकिन बायोलॉजी में तुम्हारे एक भी क्वेश्चन इसमें से गलत नहीं होने चाहिए, बिकॉज जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं ना हर चैप्टर के, बायो के हर चैप्टर के, वही है ये सारे questions. In a synapse, chemical signal is transmitted from dendrite end of one neuron to axonal end of another neuron, axon to cell body of the same neuron, cell body to axonal end of the same neuron, axonal end of one neuron to dendrite end of another neuron. बढ़िया सा हम लोग एक फटाफट सा क्विक न्यूरॉन बनाते हैं। ये एक और हो गया, ठीक है, बहुत ही शानदार सा डायग्राम बना है और कोई हंसेगा नहीं इस डायग्राम पर। ध्यान से सुनो, सिनैप्स क्या होता है ना कि जब केमिकल सिग्नल्स एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में ट्रांसमिट हो रहे होते हैं तो उनके बीच के जंक्शन को हम सिनैप्स कहते हैं। तो एक सिनैप्स में कहाँ से केमिकल सिग्नल निकल के किस पार्ट ऑफ दूसरे न्यूरॉन पे पहुंचा, पहला अगर ऑप्शन देखोगे तो dendrite end of one neuron to axonal end of another neuron, इतना दूर से तो ट्रैवल वो नहीं करेगा एक सिनैप्स में। Axon to cell body of the same neuron, अगर एक ही न्यूरॉन में ट्रांसमिशन हो रहा होता तो इतने सारे न्यूरॉन्स हमारे, मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स हमारे बॉडी में, हमारे नर्वस सिस्टम में पाए ही क्यों जाते। Cell body to axonal end of the same neuron, okay same neuron वालों को तो सबसे पहले यहाँ से भगाओ, इनकी तो ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पर। ये तो फिर भी चलो बच्चे थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो सकते हैं, इन दोनों में तो कंफ्यूजन हो ही नहीं सकता पैदा। Axonal end of one neuron to dendrite end of another neuron, this is the right answer. इस पार्ट से केमिकल सिग्नल जब यहाँ पर पहुंचते हैं और इन दोनों के बीच में जो सिनैप्स क्रिएट होता है ये ट्रांसमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और यहाँ इन दोनों के बीच में ना ये जो सिनैप्टिक नॉब देख रहे हो, इस सिनैप्टिक नॉब के अंदर होता है सिनैप्टिक वेसिकल्स, और सिनैप्टिक वेसिकल्स के अंदर भरे होते हैं न्यूरोट्रांसमीटर्स। न्यूरोट्रांसमीटर्स का काम होता है सिग्नल्स को, केमिकल सिग्नल्स को इलेक्ट्रिकल इंपल्स में कन्वर्ट करना और उसको आगे भेजना। तो यहाँ पर जो भी मेन चीजें हो रही है ना वो यहीं पर हो रही हैं, इन्हीं दोनों के बीच हो रही हैं। इससे पहले न्यूरॉन के इस पार्ट से कोई मतलब नहीं है, दूसरे न्यूरॉन के इस पार्ट से कोई मतलब नहीं है। This is the synapse. चलो ये मैंने थोड़ा सा ज़्यादा इलेबोरेट कर दिया ताकि अगर हम लेवल टू या लेवल थ्री में इससे थोड़ा सा मुश्किल मुश्किल क्वेश्चन लेकर आए इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आपको पहले ही लेवल वन में इसका एक इलेबोरेटिव डिस्कशन हमारा हो चुका है। आपका अब इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और सर अब आपकी बारी है, आ गए हैं क्वेश्चंस आपके।
तो भाई केमिस्ट्री हो गई है हमारी और बायो हो गई है, अब हमारी बारी है फिजिक्स की। तो न्यूमेरिकल्स होंगे, गिवन लिखते हैं, इनको सॉल्व करते हैं और न्यूमेरिकल्स भी हम लोग पेपर देख चुके हैं, बहुत ज़्यादा ईजी है। आओ शुरू करते हैं। द इमेज ऑफ अ, यानी कि आप लोगों को हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दे रखा है जिसको आप एच वन भी कहते हैं, four centimetre long object placed at, तो यू आपको दे रखा है thirty centimetre from concave mirror, U हमेशा माइनस में रहता है। Concave mirror is observe to be equal to four centimetre. अच्छा, तो मुझे लग रहा है न्यूमेरिकल है ही नहीं, क्योंकि आपको हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट अगर चार दे रखा है तो हाइट ऑफ इमेज भी आपको चार दे रखी है, और मिरर कौन सा है, कनकेव मिरर है। इसका मतलब है कि ऑब्जेक्ट को कहां रखा गया होगा, सी पे रखा गया होगा, जिसको लेंस में हम टू एफ भी कह देते हैं। At which distance from the mirror will the rays from the sun converge. बहुत सिंपल है। पहली बात तो at which distance from the mirror, इसको फोकस कहते हैं। At which distance from the mirror will the rays coming from sun converge, यानी वो आपसे इनडायरेक्टली फोकल लेंथ पूछ रहे हैं। और अगर इस डेटा को देखें, क्योंकि height of image height of object के बराबर है, और वो सिर्फ और सिर्फ तब हो सकता है जब ऑब्जेक्ट कहां पड़ा हुआ हो, सी पे पड़ा हो। यानी हमारे पास रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको पहले से माइनस थर्टी दे रखा है, फोकल लेंथ इसका आधा हो जाता है जो कि माइनस पंद्रह सेंटीमीटर है, माइनस ऑप्शन में नहीं है तो पंद्रह सेंटीमीटर। तो मुझे लगा था कि एक न्यूमेरिकल होगा, आपको भी लगा होगा पढ़ के एक न्यूमेरिकल है, बट कभी कभार जब हम सवाल को आगे पढ़ते हैं तो हम समझ जाते हैं कि यार ये तो कंसेप्चुअली हो जाएगा। अभी Crash Course में हाल ही के अंदर मैं ये टॉपिक करवा रहा था तो बच्चे कहते हैं कि सर इसके ऊपर न्यूमेरिकल ज्यादा आते हैं, रे डायग्राम करने की जरूरत क्या है। तो ये देखो आप, ये रे डायग्राम की मदद से क्वेश्चन सॉल्व हुआ है, मैंने कुछ सॉल्व तो किया ही नहीं है। तो ये बात ध्यान रखना, ठीक है। और अभी भी अगर आप लोग Crash Course ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हो, बिकॉज Crash Course के अंदर सिर्फ अभी तीन चैप्टर्स हुए हैं हमारे टेंथ क्लास के, और हर चीज़ बहुत डिटेल में पढ़ाई जा रही है। और ऐसे बहुत सारे और सैंपल पेपर्स करने के लिए आपको अगर कोई बुक खरीदने के आप सोच रहे हो तो शिवदास की बुक आप परचेज कर सकते हो। चालीस से ज़्यादा सैंपल पेपर आपको उस किताब में मिलेंगे। Crash Course और बुक दोनों का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए, A beam of white light falls on a glass prism, uh, gets split into seven colors. हम सब जानते हैं ऐसा क्यों होता है। Marked as one two seven as shown in the figure. अच्छा, मुझे फिगर में वन टू सेवन नहीं दिख रहा है, आपको भी नहीं दिख रहा होगा, मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ। ये वन है, ये सेवन है, ठीक है ना, मतलब ऊपर वाला वन है, नीचे वाला सेवन है।
Which position correspond closely to the colour of danger और स्टॉप सिग्नल? डेंजर आपको पता है रेड होता है, डेंजर आपको पता है रेड होता है, और रेड कौन सा कलर है जो सबसे ज्यादा स्कैटर हो, सबसे ज्यादा बेंड होता है, सबसे कम बेंड होता है? तो आंसर है लीस्ट बेंड होता है। रेड जो है वो लीस्ट बेंड होता है। अब अगर ये लीस्ट बेंड होता है तो सबसे ऊपर हमारा कौन सा कलर आएगा? रेड, और सबसे नीचे हम सब जानते हैं वायलेट आएगा। तो सबसे करीबी रंग कौन सा हो गया? वन, तो आंसर हो गया ए। चलिए, Depletion of ozone layer our environment का है, इसको बायोलॉजी में कंसीडर कर लो या फिजिक्स में, चैप्टर वैसे भी एसएसटी का है, Science का है ही नहीं। अब डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर किसकी वजह से होता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की वजह से होता है, इसमें तो क्या ही टाइम लगाएँ। In the given food chain, food chain कहाँ है भैया? देखो ग्रास है, ग्रास हॉपर है, फ्रॉग है, स्नेक है और हॉक है। Energy in the given food chain, suppose the amount of energy at fourth trophic level is 5 kilo joule, 1 2 3 4, यानी कि स्नेक के पास 5 किलो जूल की एनर्जी है। What will be the energy available at the producer level? Our environment में, अगर आपने चैप्टर किया आपको पता है सबसे इंपॉर्टेंट दो चीजें, एक है 10% लॉ और एक है ओजोन, और उन दोनों से ही देखो सवाल आया हुआ है, क्योंकि आपको ये पता है यार बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायो, वो चार आर बेकार के कि ब्रश करते हुए नलका बंद कर लो, वो सब चीजें बहुत मुश्किल से आती हैं पेपर में। मेनली यहाँ से ओजोन लेयर, 10% लॉ या हद से ज्यादा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन, बायो मैग्निफिकेशन के ऊपर सवाल मिलेंगे। और मैंने एक ट्रिक बताई थी, मैम ने बताई होगी कि आगे जाते वक्त आपको ऑब्वियस सी बात है टेन से इसको डिवाइड करते जाना है, पीछे आएँगे तो इसको टेन से मल्टीप्लाई करते जाना है, बिकॉज टेन परसेंट एनर्जी ही आगे जाती है। टेन परसेंट का मतलब टेन डिवाइड बाय हंड्रेड हो गया, ठीक है ना। तो अब हमसे कौन से लेवल पूछा है? प्रोड्यूसर लेवल। प्रोड्यूसर कौन होते हैं भैया? ग्रास। तो पीछे आओ, एक जीरो और बढ़ा दो, फिर एक जीरो और बढ़ा दो, और फिर एक जीरो और बढ़ा दो, तो हमारे पास आ गया यहाँ पे 5000 किलो जूल, जो कि ये आंसर हो गया। अगर ये क्वेश्चन सब्जेक्टिव फॉर्म में आता तो ऐसे नहीं करना है, फिर आपको इसे पूरा सॉल्व करना होगा स्टेटमेंट्स के साथ, वो भी करवाएँगे अगर आगे सवाल आएगा तो, या करवाए हुए हैं, बट ये अभी एमसीक्यू है तो शॉर्ट ट्रिक है, पीछे जाओ एक एक जीरो बढ़ा दो, आगे आओ एक एक जीरो कम कर दो। जैसे अगर मुझसे इसमें पूछा होता तो पॉइंट फाइव किलो जूल हो जाता, ठीक है, किलो मतलब थाउजेंड हो गया। Silver does not evolve hydrogen, अभी बात करी हाँ, क्योंकि सिल्वर हाइड्रोजन से लेस रिएक्टिव है तो एजर्शन बिल्कुल ठीक है। सिल्वर हो गया, कॉपर हो गया, गोल्ड हो गया, प्लैटिनम हो गया, पैलेडियम हो गया। Silver is less reactive metal than hydrogen, बिल्कुल सही एक्सप्लेनेशन भी है और इसका आंसर इसलिए ए हो जाता है। मैं बड़ी हैरान कर देने वाली बात है, अभी एक बच्चे के प्री बोर्ड में एक सवाल आया, उसमें ना एजर्शन रीजन के ऑप्शन ही अलग अलग थे, मतलब उसमें हाँ सी ऑप्शन में ये वाले ऑप्शन थे।
हाँ, वो उल्टा सीधा कर दिया था जानबूझकर।
तो बेटा यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा, और सच बताऊँ मैं भी उससे बहस कर रहा हूँ कि आंसर ए होगा, ए होगा, वो भी कह रहा है ए होगा। बाद में जब वो क्वेश्चन पेपर लेके आया, उसने मुझे क्वेश्चन पेपर नहीं दिखाया था, सिर्फ क्वेश्चन दिखाया था, तो वहाँ जाके देखा कि भैया इसका आंसर सी या डी में से कुछ था, मतलब ये वाला ऑप्शन यहाँ कहीं लिखा हुआ था। तो प्लीज ऑप्शन को ऐसे आप ये मत मान के चले हमेशा सेम ही होंगे, प्लीज पढ़ ले। और कभी कभार ये वाला ऑप्शन बोथ आर फॉल्स भी होता है, तो प्लीज ऑप्शन को पढ़ा जाए। मैम बायो के कितने सवाल आ गए यहाँ पे?
एक ही सवाल है, मैम आ जाओ डिस्कस कर लो, फिर मैं यहीं पे रहता हूँ, आगे बढ़ जाएंगे। हाँ
ओके, तो ये असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। मैंने पहले भी आप लोगों को एक छोटी सी ट्रिक बताई है कि असर्शन रीजन के क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। So apical bud has a high concentration of auxin, ये असर्शन है और उसका रीजन दे रहा है कि it activates the nearby axillary buds to form branches. अब ध्यान से सुनो, ये जो ऑक्सिन है ना, ये एक ऐसा प्लांट हार्मोन है जो कि स्टेम की हाइट को इंक्रीज कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और ना कि उसके गर्थ को बढ़ाने के लिए। ये सिर्फ और सिर्फ हाइट बढ़ाएगा, ठीक है। तुम लोग बॉर्नवीटा पीते हो ना बचपन में, तो ये समझ लो बॉर्नवीटा है प्लांट हार्मोन्स का। तो ये जो रीजन दे रहा है ना, ये पहले ही मेरे को तो अटपटा सा लग रहा है कि ब्रांचेस फॉर्म करने के लिए अपाइकल बड कोई सेंस नहीं बना रहा, पर चलो ठीक है, एक बार देख लेते हैं। तो ये ऑक्सिन का काम होगा एपाइकल बड में हाई कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाना। एपाइकल बड एपिसेस में प्रेजेंट है, एपेक्स यानी कि सबसे टॉप मोस्ट पॉइंट पर प्रेजेंट है, और इसी सिचुएशन, इसी फिनोमिना को हम कहते हैं एपाइकल डोमिनेंस। और जब एपाइकल डोमिनेंस होता है ना बच्चों, तो हमेशा सिर्फ हाइट ही इंक्रीज हो सकती है, ब्रांचेस के जो ग्रोथ होते हैं वो इनहिबिट होने लगते हैं। तुम लोगों ने कभी ना कभी लाइफ में कोई ना कोई ऐसा प्लांट ज़रूर देखा होगा जिसका हाइट बढ़ता ही जा रहा है, खींचे जा रहा है, खींचे जा रहा है और उसके ज़्यादा पत्तियां नहीं निकल रही हैं, ब्रांचेस नहीं निकल रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, उसके टॉप को काट देते हैं ताकि अपाइकल डोमिनेंस का जो इवेंट है वो सप्रेस हो जाए, वो ऑक्सिन बाकी ब्रांचेस में फैल सके और उसकी ग्रोथ करा सके। तो बार-बार तुम लोगों ने देखा होगा, दार्जिलिंग वगैरह में चल जाओ जहाँ पर टी के प्लांटेशन होता है, वो बार-बार ना कटिंग करते रहते हैं एपिसिस की, टॉप मोस्ट प्लांट की, ताकि वो ऑक्सिन लेटरल ब्रांचेस को भी ग्रो कराने में हेल्प करे। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो सिर्फ हाइट इंक्रीज होगी, ब्रांचेस नहीं ग्रो करेंगे। तो ये सीधा सीधा गलत आंसर है, गलत रीजन है। It activates the nearly nearby axillary buds to form branches. Assertion बिल्कुल सही है बट रीजन इज फॉल्स। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा C, A is true and R is false.
Done है भाई। चलो आगे के सवाल देखते हैं। और सवाल आ रहा है, a compass needle is placed near a current carrying wire, the deflection of compass needle decreases when the compass needle is displaced away from the wire. Yes, because जब आप वायर से दूर जाते हो तो मैग्नेटिक फील्ड कम होती है और डिफ्लेक्शन भी कम हो जाएगा क्योंकि फोर्स भी कम हो जाएगी। तो एजर्शन तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है। Strength of magnetic field decreases as one moves away from the current carrying conductor, और रीजन भी बिल्कुल ठीक है, तो आंसर ए हो जाता है, जो कि ऊपर मैंने आपको रीजन दे दिया और वही नीचे भी लिखा हुआ है। बड़ी अच्छी बात कर दी इन्होंने।
हर्बीवोर्स ऑर्गेनिज्म जो है वो प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं, हाँ, क्योंकि वो किसको खाते हैं, प्रोड्यूसर को खाते हैं, तो एजर्शन बिल्कुल ठीक है। They feed on small insects, ये गलत है, गंदी बात है बेटा, तो आपको पता है हाँ रीजन तो गलत ही है, तो एजर्शन, अ, सही है, रीजन गलत है, ये तो प्लांट्स को खाते हैं, ठीक है, बहुत सिंपल से क्वेश्चन। अब आता है बेटा हमारे पास सब्जेक्टिव क्वेश्चन। सब्जेक्टिव क्वेश्चन में जो न्यूमेरिकल होगा हम उसको पूरा सॉल्व करेंगे, जो थ्योरी बेस्ड सवाल होंगे या कोई रिएक्शन बेस्ड सवाल होंगे, रिएक्शन लिख देंगे, थ्योरी को समझा देंगे, ठीक है ना। एलॉयज क्या होते हैं? होमोजीनियस मिक्सचर ऑफ मेटल्स और नॉन मेटल्स भी हो सकते हैं, ध्यान रखिएगा, जैसे कि स्टील, स्टील में हम लोग नॉन मेटल्स को भी मिक्स करते हैं। तो बहुत सारे बच्चे ऑफलाइन में भी मैं देखता हूँ, पेड बैचेस में भी जब कमेंट कर रहे होते हैं तो वो हमेशा होमोजीनियस मिक्सचर ऑफ मेटल्स लिखते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर ऑफ मेटल और नॉन मेटल्स, है ना, अलॉन्ग विद मेटल, इसे कहते हैं alloy. How they are made, तो मेटल्स को पिघला के मेल्ट करके उनको होमोजीनियस मिक्सचर में कन्वर्ट कर देते हैं। आपको इसमें ब्रॉन्ज और आपको इसमें सोल्डर, ब्रॉन्ज की कॉम्पोजिशन, ब्रॉन्ज की कॉम्पोजिशन कॉपर प्लस में टिन, आप सिंबल वाइज भी लिख सकते हो, मैं कहूँगा पूरा नाम भी लिखा करो और सिंबल भी लिखा करो, ठीक है ना। और सोल्डर की कॉम्पोजिशन लेड आ जाता है बस साथ में, और साथ में टिन तो रहता ही है, यानी कि दोनों में टिन तो है ही, बस ब्रॉन्ज में कॉपर प्लस टिन मिक्स करते हैं और सोल्डर में लेड और टिन। लेड को मिक्स करने का कारण क्या होता है टिन में, ताकि इसका मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाए। पूछा नहीं गया है, पूछा नहीं गया। और प्लीज बेटा ये फिर बोल रहा हूँ, एसएसटी नहीं है कि आप ज्यादा लिखोगे तो आपको नंबर मिलेंगे, हिंदी इंग्लिश नहीं है। आपसे जितना पूछा, क्या आपसे पूछा है वाई या आपसे पूछा है प्रॉपर्टीज ऑफ सोल्डर, तो जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको ये लिखना है। मेरे हिसाब से दो नंबर का सवाल है, एक नंबर का ये होगा, आधे नंबर का ये हो जाएगा, आधे नंबर का ये हो जाएगा, या फिर जो कोई और डिवीजन होगा, ठीक है ना। बोर्ड में, अ, एग्जाम में कभी-कभार डिवीजन भी लिखा आता है मार्क्स का, ये तो प्री बोर्ड था तो नहीं लिखा हुआ। हाँ जी, अ, इसके बाद बायो कितने सवाल है मैम? आ जाओ मैम, आ जाओ, हैं बायो के सवाल, ठीक है।
ओके, सो ये क्वेश्चन तो बहुत ही बेसिक है रिप्रोडक्शन का। The sex of the newborn child depends on its father and not on its mother. Justify the statement and support your answer. जब हम इससे रिलेटेड एमसीक्यू भी कर रहे थे तब भी मैंने तुम्हें बता दिया था, पर यहाँ पर मैं थोड़ा सा और ज़्यादा इलेबोरेट करके तुम्हें समझाती हूँ। अब एक ह्यूमन के सेल में ना 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, तो 1 2 3 4 करते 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 22 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स जो होंगे ये कहलाएँगे ऑटोसोम्स, जो सोमैटिक सेल्स या कि नॉर्मल हमारे बॉडी सेल्स में भी पाए जाते हैं। और जो ट्वेंटी थर्ड क्रोमोसोम होता है ना भैया, twenty third pair of chromosome, ये होता है एलोसोम, यानी कि सेक्स क्रोमोसोम, जो डिटरमाइन करता है सेक्स को, यानी कि जेंडर को।
अब अगर हम मेल की बात कर लें तो मेल में जो ये ट्वेंटी थर्ड क्रोमोसोम है, ये दो अलग अलग तरीके के होते हैं। ट्वेंटी थर्ड पेयर यानी कि दो होंगे, तो इनके पास होते हैं एक्स और वाई क्रोमोसोम। क्यों इनका नाम एक्स और वाई है ये भी मैं बता देती हूँ। X chromosome is slightly bigger than the Y chromosome, और शेप भी एक्स क्रोमोसोम का एक्स के जैसा होता है, वाई का छोटू सा एक्स, छोटू सा वाई के जैसा होता है, ठीक है। फीमेल की अगर हम बात करें तो जो twenty third pair of chromosome है ना, पेयर है अगेन दो होंगे इन नंबर, तो इनमें एक ही टाइप का क्रोमोसोम पाया जाता है। और अच्छा, एक और मैं तुम्हें एक बहुत ही बेसिक सी चीज़ बताती हूँ जो आगे चल के भी तुम्हें याद रहेगा तो काम आएगा। जिनमें एक ही तरह के क्रोमोसोम्स होते हैं पेयर में, उनको हम होमोगैमेटी कहते हैं, और जिनमें डिफरेंट टाइप ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं इनके गैमेट्स को हेट्रोगैमेटी कहते हैं। That is another thing. But यहाँ पर देखो ध्यान से कि अगर अब इस मेल में जब मियोसिस होगा ना, यानी का यानी कि इनका स्पर्म का प्रोडक्शन होगा, तो 50% जो स्पर्म्स हैं उनमें, उनमें एक्स क्रोमोसोम्स होंगे और बाकी के 50% स्पर्म में वाई क्रोमोसोम्स होंगे। ये मियोसिस हो गया, स्पर्म का फॉर्मेशन हो चुका है। लेकिन जब फीमेल में मियोसिस होगी तो 50% एक्स और 50% एक्स, यानी कि भैया हर तरह के गैमीट जो होंगे इनके, ये एक्स क्रोमोसोम ही कंटेन करेंगे। Only, only X chromosome, nothing else. तो जब मेल और फीमेल गैमीट का फर्टिलाइजेशन होता है तो या तो ये वाला गैमीट इसके साथ फ्यूज करेगा या फिर ये वाला गैमीट फ्यूज करेगा। अगर ये वाला गैमीट फ्यूज करता है तो एक्स और एक्स यानी कि डॉटर चाइल्ड हो जाती है इस कपल को। लेकिन अगर ये वाला वाई और ये वाला एक्स फ्यूज करेगा तो इन्हें सन चाइल्ड होगा, यानी एक्स और वाई। मेल का अगेन वो कंजर्व हो गया। तो यहाँ पर इस तरीके से you have to support your answer with the help of some, uh, theoretical lines also. और इस तरीके से अगर आप दिखा दोगे ना कि ऐसा ऐसा मेल और फीमेल में डिवीजन हो रहा है या फिर गैमेट के प्रोडक्शन के टाइम पर, uh, क्रोमोसोम स्प्लिट हो रहे हैं एंड 50%, uh, एक्स और 50% वाई बन रहा है, तो आसानी से तुम्हें पूरा का पूरा नंबर मिल जाने वाला है। इसके अलावा और कोई एक्सप्लेनेशन हो ही नहीं सकती। So this is your answer. The sex of the newborn child depend on its father. कि फादर पे ही ये डिपेंड कर रहा है कि या तो उसका एक्स क्रोमोसोम मदर के एक्स क्रोमोसोम के साथ फ्यूज होगा या फिर उसका वाई क्रोमोसोम मदर के एक्स क्रोमोसोम के साथ फ्यूज होगा। एक्स होगा तो डॉटर, वाई होगा तो सन, बस।
Okay, next question, how are alveoli designed to maximize the gaseous exchange of gases? Okay, alveoli ना बहुत ही बेहतरीन सा यू नो डायग्राम जब आप देखोगे, अगर आप लोगों ने मेरा वन शॉट देखा होगा तो मैंने आप लोगों को थ्री डी में दिखा रखा है एल्वियोलाई का स्ट्रक्चर। इतना प्यारा सा स्ट्रक्चर होता है, इस तरीके से बलून जैसा होगा और इसके अंदर भी बहुत छोटे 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 बलून लाइक स्ट्रक्चर्स होंगे, ऐसे करके। इट फील्स लाइक कि आप एक इन्फ्लेटेड बलून में जब एक नेट का कपड़ा बहुत तेजी से उसे बांध देते हो तो उसमें से छोटे-छोटे बबल्स लाइक निकलने लगते हैं ना, वैसा आपको ये देखकर फील होगा। सो, मान लेते हैं ये एक एल्वियोलाई है और इसमें छोटे-छोटे बबल्स जैसे बलून्स निकल रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि एक तो ये पतला सा मेम्ब्रेन होता है जो बना होता है स्क्वामस एपिथेलियम का। स्क्वामस एपिथेलियम, स्क्वामस एपिथेलियम बहुत ही पतली सी टिश्यू की लेयर होती है जिसके थ्रू आसानी से गैसेस एक्सचेंज हो सकते हैं। ऊपर से इस स्ट्रक्चर के अंदर भी बहुत सारे जो उभरे हुए छोटे-छोटे बॉल्स हैं या फिर छोटे-छोटे balloon like sac like structure है, इसका होना इसीलिए ज़रूरी है ताकि ये इंक्रीज करे सरफेस एरिया। जितना ज़्यादा सरफेस एरिया बढ़ेगा उतना ज़्यादा गैशियस एक्सचेंज होना पॉसिबल हो जाएगा। सो एल्वियोलाई इस तरीके से डिजाइन होती है ताकि इंक्रीज हो जाए सरफेस एरिया और बना होता है वो स्क्वामस एपिथेलियम के टिश्यू का ताकि मैक्सिमाइज हो सके एक्सचेंज ऑफ गैसेस। सो ये दोनों पॉइंट्स बहुत ही वैलिड है। आप चाहो तो ये भी लिख सकते हो कि there are, uh, you know numerous alveoli present in a single lobe of lungs, ताकि बहुत सारे एल्वियोलाई है, एल्वियोलाई के अंदर भी जो एल्वियोलस है यानी छोटे-छोटे जो ये बॉल्स है ये इंक्रीज कर रहे हैं सरफेस एरिया और इससे एक्सचेंज ऑफ गैसेस मैक्सिमाइज हो रहा है। Let's move on to the next question and I think this is going to फिर सर।
बेटा आपको बताया हुआ है कि लाइट चैप्टर से, अ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर बहुत सवाल आते हैं और लास्ट की अगर आप लोग लाइव क्लासेस देख रहे हो हमारी जो हम लोगों ने क्वेश्चंस कराए थे, जब भी लाइट चैप्टर होता है हम लोग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर सबसे ज़्यादा सवाल कराते हैं। अभी अगेन मैं आपको एग्जांपल दूंगा बिकॉज हाल ही में हुआ है Crash Course में अगर हमने लाइट चैप्टर मान लो दो ढाई घंटे में करवाया, तीन घंटे में करवाया, तीन घंटे ज़्यादा ही लगे, लेट अस सपोज तीन घंटे में कराया तो उसमें से 45 मिनट से ज़्यादा हम लोगों ने सिर्फ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को ही दिया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर सवाल भी काफ़ी अच्छे आते हैं। आओ सवाल देखते हैं क्या है। सवाल कह रहा है भाई कि The refractive index of medium X with respect to medium Y, तो refractive index of medium X with respect to medium Y जो है ये टू बाय थ्री है, ठीक है ना। And refractive index of medium X with respect to Z और medium X with respect to Z जो है, विद रिस्पेक्ट टू Z जो है ये फोर बाय थ्री है, सही जा रहे हैं। Find the refractive index of Z with respect to X, आपको Z with respect to X बताना है पहले पार्ट में, यानी आपको refractive index of Z with respect to X बताना है। तो हम इन दोनों को डिवाइड कर सकते हैं या इसको उल्टा कर लो। अगर आप इसको उल्टा कर लोगे तो refractive index of Z with respect to X आ जाएगा और ये भी उल्टा हो जाएगा which is three by four हो जाएगा। इससे आप सेकेंड इक्वेशन मान लीजिए, इसको आप फर्स्ट इक्वेशन मान लीजिए। अब आप क्या करो, अगर आप, अ, refractive index of Z with respect to X निकालना है आपको, तो यहां पे आपके पास x एंड y है, यहां पे आपके पास x एंड z है, तो आपको सिर्फ refractive index of z with respect to x निकालना है। तो z with respect to x तो दे ही रखा है, मैम ये क्वेश्चन गलत है, हाँ, क्योंकि z with respect to x तो दे रखा है, तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे z with respect to y होगा, क्योंकि बच्चों z with respect to x तो आ ही गया। अगर मान लो बोला भी है तो x with respect to z था, तो z with respect to x तो सीधा ही हो गया। मेरे हिसाब से यहां पे y होता तो ये क्वेश्चन और अच्छा हो जाता, बट क्या पता उनके मन में x ही हो। अगर x ही है तो कुछ नहीं करना है, बस उल्टा कर देना है। x with respect to z दे रखा है और z with respect to x निकालना है तो उल्टा हो गया। अगर मान लेते हैं क्वेश्चन में बोला होता z with respect to y, तो फिर इन दोनों को आपको मल्टीप्लाई कर देना है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ x से refractive index of x cancel हो जाएगा, z with respect to y आ जाएगा, इन दोनों को भी मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो जहां तक मेरा मन कह रहा है यहाँ पे y होना चाहिए, z है तो कर दिया। अब अगर y होता तो कैसे करते इस सवाल को? अब मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा, यानी वन को मल्टीप्लाई कर दूंगा टू से। तो अगर ऐसा करता हूं तो refractive index of x upon में refractive index of y multiply by refractive index of z upon में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ x। यहां पे आ गया मेरे पास टू बाय थ्री और यहां पे आ गया मेरे पास थ्री बाय फोर, ठीक है जी। तो यहां पे देखो x से x तो कैंसिल हो गया और यहां पे थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, वन बाय टू आ गया। तो refractive index of z with respect to refractive index of y जो है ये हमारे पास वन बाय टू आ जाएगा। अगर क्वेश्चन में बोला है y तो x बोला है तो यही सवाल खत्म हो जाता है, ठीक है। चलो अब बी पार्ट में क्या कह रहे हैं, if the speed of light in x is इतना तो calculate speed of light in y। हम्म, बहुत ही बढ़िया है, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा। अब refractive index of x with respect to refractive index of y हमें दे रखा है टू बाय थ्री और refractive index of x with respect to y क्या होता है, स्पीड ऑफ लाइट से उल्टा, यानी speed of light in y upon में speed of light in x, उल्टा हो जाता है, उल्टा हो जाता है, उल्टा। अब ये हमारे पास टू बाय थ्री है Speed of light in x आपको दे रखी है कितनी, थ्री इंटू में टेन की पावर एट, कहीं ना कहीं ये एयर या वैक्यूम ही लग रहा है। और यहाँ से आपको वाई की निकालनी है, तीन से तीन क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो speed of light in y आ गया टू इंटू में टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। मेरी रिक्वेस्ट है बेटा हाथ जोड़ के, अगर ये सवाल दो नंबर का आया है तो आप यहाँ पे लास्ट में ना एक एक स्टेटमेंट जरूर लिखा करें न्यूमेरिकल में कि hence speed of light in medium y is this या एक्स इज दिस, ये एक स्टेटमेंट लिखना बहुत जरूरी है। और फाइनल आंसर को अगर आप डब्बे में डाल दोगे तो आपको ही पता है यार कि चेक करने वाला ना फाइनल आंसर सबसे पहले चेक करता है। अगर वो सही है, ऊपर आपकी कोई स्टेटमेंट में कुछ गलती हो गई या कुछ गलती हो गई तो नंबर आपको फिर भी पूरे मिल सकते हैं। बहुत रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का बहुत ईजी सवाल है ये, यहाँ वाई होता तो मजा भी आता थोड़ा सा। चलो आप अगला सवाल, इसकी जरूरत नहीं है हमें। अगला सवाल क्या है, टेबल दे रखा है और आपको सबकी रेजिस्टिविटी दे रखी है। नीचे क्या क्वेश्चन है छोड़ दो, लेकिन जितनी रेजिस्टिविटी ज्यादा होती है उतना बुरा वो कंडक्टर होता है, और जितनी रेजिस्टिविटी कम होती है उतना अच्छा वो कंडक्टर होता है। तो जैसे सिल्वर की आप देख सकते हैं, अगर आपको दिख रही हो सारी पावर माइनस एट है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं ब्लैक से, ये माइनस एट है, ये भी माइनस एट है, ये माइनस एट है, ये माइनस एट है, ये माइनस एट है, लेकिन ये माइनस सिक्स है, ध्यान रखना माइनस सिक्स है, तो मैंने पावर लिख दी है। Among silver and iron better conductor कौन है? ऑब्वियस सी बात है बेटा, सिल्वर दुनिया के सबसे बेस्ट कंडक्टर में से एक है, सिल्वर और कॉपर। और अगर रेजिस्टिविटी की टेबल नहीं भी दे रखी हो तो भी पता है, चलो दे रखी है, तो सिल्वर की वैल्यू 1.6 इंटू में 10 की पावर माइनस एट है और आयरन की 10 इंटू में 10 की पावर माइनस एट है, तो काफी ज्यादा है, तो ये बुरा कंडक्टर हो गया इससे, तो सिल्वर बेहतर हो गया। वाई पूछा है, वाई पूछा है, नहीं पूछा है, नहीं पूछा है, तो सिर्फ लिख के आना है सिल्वर, समझ गए। Which material would you advise to use in electrical heating device? कल ही science and fun जहां पे मैं एक्सपेरिमेंट के शॉर्ट डालता हूं, कल ही इसके ऊपर वीडियो डाली है। जो पानी गर्म करने की रॉड होती है उसको तोड़ा, उसके अंदर से हीटिंग एलिमेंट निकाला, वो हीटिंग एलिमेंट कौन सा था? निक्रोम था। देखो सवाल आया हुआ है इसके ऊपर कि हीटिंग डिवाइसेस में किसका इस्तेमाल करते हो और यहां पे क्यों भी पूछा है, तो वहां बताया था कि निक्रोम का इस्तेमाल करते हैं। क्यों करते हैं निक्रोम का इस्तेमाल? ये एक एलॉय होता है जो कि बना होता है निकल प्लस क्रोमियम। इसको तो याद भी करना बड़ा आसान है क्योंकि इसके नाम में ही छुपा हुआ है निकल प्लस क्रोमियम, और इसका रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा हाई होता है। रेजिस्टेंस हाई होने की वजह से हीटिंग इफेक्ट बहुत हाई होता है, ग्लो करता है, पानी गर्म करता है। हमारे आयरन यानी प्रेस में भी यही होता है, हमारे गीजर में भी यही होता है, पानी गर्म करने की रॉड में भी यही होता है। ये हमने कल ही खोल के दिखाया, बाकी चलो ठीक है। यहाँ पे अगर इस टेबल से देखें तो सबसे ज्यादा रेजिस्टिविटी निक्रोम की है, जितनी रेजिस्टिविटी ज्यादा होगी उतना अच्छा वो हीटिंग डिवाइस माना जाएगा। चलिए ठीक है, An electron is moving vertically upward. अच्छा चलो ठीक है, एक सवाल, ठीक है, कमेंट सेक्शन में जरूर इसका आंसर लिखना। अगर ये पेपर आप में आया होता तो आप ये वाला सवाल करते या ये वाला सवाल करते? तो मैंने लास्ट ईयर कुछ छोटी मोटी टिप्स डाली थी कि बिना एक्स्ट्रा मेहनत करे भी नंबर्स को थोड़ा इंप्रूव कर सकते हैं। अगर आपको दोनों सवाल आते हैं, दोनों सवाल आते हैं, तो हमेशा उनको अटेम्प्ट किया करो जो कोई एक न्यूमेरिकल हो और एक थ्योरी में न्यूमेरिकल को, अगर दोनों आते हैं तो। और अगर दोनों थ्योरी है तो उनको अटेम्प्ट किया करो जिनमें पार्ट्स जो है वो ज्यादा हैं, ठीक है ना, पार्ट ज्यादा हैं, क्योंकि अगर आप अंग्रेजी में गलती कर देते हो, कहीं पे लिखते हुए गलती कर देते हो, तो यहाँ पे मार्क्स, जैसे यार लेटर लिखते हैं अंग्रेजी में, हिंदी में, बहुत कम बच्चे होते हैं जिनको पूरे मार्क्स वहां पे मिलते हैं, जिनका आंसर बिल्कुल परफेक्ट होता है या राइटिंग बहुत अच्छी होती है। तो एक ही आंसर में जब ज्यादा लिखा जाता है तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती निकलती है। तो ये छोटी सी बात है, ध्यान रखना। बाकी ये सवाल आपको पता है, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल के ऊपर होने वाला है। तो एक इलेक्ट्रॉन बीम है जो वर्टिकली अपवर्ड जा रही है। इलेक्ट्रॉन जहां जा रहा होता है करंट हमेशा उसके ऑपोजिट जाता है। If it passes through a magnetic field which is directed from north to south in the horizontal plane. चलो ठीक है, ऐसा करते हैं, नॉर्थ साउथ प्लेन बना लेते हैं। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन कहां आ रहे हैं? बाहर। इलेक्ट्रॉन कहां आ रहे हैं? बाहर। तो करंट कहां जा रहा होगा? अंदर। आपको बताया था एफ बी आई, करंट कहां जा रहा होगा? अंदर। तो मेरी मिडल फिंगर होगी बोर्ड के अंदर। मैग्नेटिक फील्ड कहां जा रही है? फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ जा रही है, यानी मैग्नेटिक फील्ड है नीचे। मेरी मिडल फिंगर आएगी इनवर्ड। क्यों आ रही है? क्योंकि वर्टिकली अपवर्ड इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन अगर बाहर है तो करंट अंदर होगा। और मैग्नेटिक फील्ड कहां से कहां है? नॉर्थ से साउथ। तो मेरी इंडेक्स फिंगर कहां जाएगी? नॉर्थ से साउथ। तो मेरा अंगूठा कहां आ गया? मेरा अंगूठा आ गया इस तरफ, यानी कि ईस्ट से वेस्ट की तरफ, ठीक है ना। देन, uh, जो बीम डिफ्लेक्ट होगी वो कहां होगी? तो आंसर है फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट की तरफ हमारी बीम डिफ्लेक्ट हो जाएगी। पूरे क्वेश्चन में आप कहीं पढ़ो, क्या रीजन पूछा है? नहीं पूछा है। हद से ज्यादा, क्योंकि दो नंबर का सवाल है, हद से ज्यादा ये लिख सकते हो using Fleming's left hand rule. समझ गए? Using Fleming's left hand rule, बस इतना लिखना है यार, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा ईस्ट टू वेस्ट। बहुत सिंपल सवाल है। फिर बोल रहा हूं, इलेक्ट्रॉन जहां जाते हैं करंट हमेशा उसके ऑपोजिट जाता है। चलिए, अरे इसकी तो जरूरत नहीं है भैया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। डीकम्पोजर्स का रोल मैं मैं बता देता हूं, बड़ा आसान है। डीकम्पोजर्स देखो, एक ना सवाल है आर एनवायरनमेंट में जिसमें लिखा होता है कि क्या बायोडिग्रेडेबल वेस्ट भी हमें नुकसान पहुंचाते हैं? बिल्कुल पहुंचाते हैं बेटा। कब तक पहुंचाते हैं? जब तक वो डिकम्पोज नहीं होते तो अनहाइजीनिक कंडीशंस पैदा करते हैं, बैड स्मेल पैदा करते हैं, हवा को नुकसान पहुंचाते हैं, और प्लस वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए खाना भी होते हैं। अब माइक्रो ऑर्गेनिज्म अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, तो जो बुरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनकी ग्रोथ बढ़ती है, जिनसे बीमारियां बढ़ती हैं। बट ये सवाल क्या है, आपको डिकम्पोजर्स का रोल बताना है। तो डिकम्पोजर्स बायोटेक एनवायरनमेंट में क्या रोल अदा करते हैं? ये हमारे बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को, ये हमारे बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को डिकम्पोज करते हैं। तो इससे क्या होता है? इससे दो बातें होती हैं। एक तो एनवायरनमेंट साफ होता है, ऑब्वियस ही बात है। एक तो भैया एनवायरनमेंट साफ रहता है, वेस्ट डिस्पोज होता है, एनवायरनमेंट साफ रहता है। दूसरी बड़ी बात भैया, जो सॉइल है उसको न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, जो सॉइल है उसको न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं जो कि अगेन प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। तो भैया डिकम्पोजर्स का मेन रोल क्या हो गया? एक तो वो बायोडिग्रेडेबल, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को डिकम्पोज करते हैं, एनवायरनमेंट को साफ रखते हैं, एंड सेकेंडली जब वो डिकम्पोज कर रहे होते हैं तो वो न्यूट्रिएंट सॉइल में डाल देते हैं, वही वापस से क्रॉप्स को उगने में, प्लांट्स को उगने में मदद करते हैं, और फिर वही न्यूट्रिएंट्स हमारे फूड चेन में वापस आ जाते हैं। ठीक है, दो नंबर का है, दो पॉइंट्स लिखने होंगे यहाँ। डन है। अरे अरे बहुत ज्यादा जगह दे दी, चलो आओ। हाँ, अब metal M which is mostly use in making electrical wires, बताओ चलो आपके घर में कौन सी बिजली की तारें हैं? गोल्ड तो होगा नहीं बेटा, सिल्वर तो होगा नहीं, कौन है? कॉपर है। बाकी आगे पढ़ लेते हैं क्योंकि कॉपर के साथ साथ एल्यूमिनियम भी इस्तेमाल होता है छोटे मोटे डिवाइसेस में। अच्छा ठीक है, आगे क्या है? Found in nature as yellow. अब अगर एल्यूमिनियम होता तो ये ऑक्साइड फॉर्म में होता, ये किस फॉर्म में? सल्फाइड फॉर्म में है। और सल्फाइड फॉर्म में कौन है हमारे पास भैया? Copper sulphide. Copper sulphide formula दे रखा है। नेम द मेटल एम, बता दिया जी कॉपर है, कॉपर है, C U. With the help of label diagram explain the process of electrolytic refining. ओहो बहुत बोरिंग यार, पता नहीं क्यों सीबीएसई, चलो खैर ये तो पेपर सीबीएसई का नहीं है, बट सीबीएसई थकती नहीं है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग दे दे के, पता नहीं क्यों यार। सपोनिफिकेशन, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग, वही घिसे पिटे सवाल। चलो आओ, बाकी इंपॉर्टेंट तो है ही। अगर मुझे किसको रिफाइन करना है भैया? कॉपर को। किससे? इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग से। तो यहां पे मैं लूंगा इंप्योर कॉपर, याद करो। यहां पे मैं लूंगा प्योर कॉपर, याद करो, और इसको मैं जोड़ दूंगा एनोड से। यह ध्यान रखना बड़ा जरूरी है कि हमेशा इंप्योर मेटल एनोड से कनेक्ट होता है और प्योर सेम मेटल की स्ट्रिप, पतली सी स्ट्रिप कैथोड पे कनेक्ट होती है। यहां पे लेंगे कॉपर सल्फेट। अब कॉपर सल्फेट, सिर्फ कॉपर सल्फेट लिखना गलत होगा क्योंकि यहां पे एसिडिफाइड कॉपर सल्फेट होता है। एसिडिफाइड में भी एसिड कौन सा यूज करते हैं? सल्फ्यूरिक एसिड, ताकि कॉपर सल्फेट की कंडक्टिविटी थोड़ी सी बढ़ जाए।
और जैसे स्विच ऑन करेंगे आपको पता है यहाँ से कॉपर आयंस निकलेंगे, यहाँ जाके डिपॉजिट हो जाएँगे, थोड़े बहुत सॉल्यूशन से भी आएँगे, जो भी गंदगी है वो घुलेगी नहीं, घुलेगी नहीं तो नीचे बैठ जाएगी क्योंकि वो एनोड के नीचे बैठेगी। तो ये सारी गंदगी को हम लोग बोलते हैं एनोड मड। अंग्रेजी भी लिखनी पड़ेगी पूरी की पूरी। बड़ा प्यारा सवाल है, लेकिन ये बहुत बार पेपर में आ चुका है। लास्ट ईयर 80-20 रूल में कहा था मैंने इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के ऊपर सवाल आएगा और आया भी था। इस साल 80-20 रूल में बात करेंगे, आएगा कि नहीं आएगा। चलो अभी के लिए ये सवाल था हमारे पास। हाँ जी, क्या है भैया? अच्छा भाई, लो मेटल से नॉन मेटल से एक और सवाल आ गया। In the formation of compound between two atoms A and B, A ने इलेक्ट्रॉन लूज किए, कितने इलेक्ट्रॉन लूज किए? दो। और बी ने गेन किया पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब उसने दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लिए। What is the nature of bond? Ionic. जब भी कोई एक इलेक्ट्रॉन लूज करता है और कोई एक इलेक्ट्रॉन गेन करता है, इसके बीच के बॉन्ड को बोलते हैं आयनिक। और जब इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं ऐसे बॉन्ड को क्या बोलते हैं? ठीक है, कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। Show the electron dot structure and the formation of compound of A and B by transfer of electron. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ए ने कितने इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं भैया? दो। तो ए के आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन रहे होंगे। बी ने कितने इलेक्ट्रॉन गेन किए हैं? पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, मतलब दो। तो बी के आउटर मोस्ट में छह इलेक्ट्रॉन रहे होंगे। समझने के लिए, समझने के लिए ए को मैग्नीशियम मान लो और बी को ऑक्सीजन मान लो। होने को ये कैल्शियम भी हो सकता है और ये सल्फर भी हो सकता है, पर मानने के लिए अभी ये मान लो। अब क्योंकि ये दो इलेक्ट्रॉन देने वाला है तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इधर से आ गया, इधर से आ गया, ठीक है। क्या हुआ, क्या बना भैया? ए ने दो इलेक्ट्रॉन दिए हैं तो ए जो है वो हमारा कैटायन हो गया, ए प्लस टू कैटायन हो गया, और साथ में हमारे पास बी है। बी के पास अपने छह इलेक्ट्रॉन तो थे ही। सर आपको कैसे पता है इसके पास छह इलेक्ट्रॉन थे? अरे उसने दो लिए ना, तो छह होंगे ना उसके पास, और दो इसने ले लिए। और जब कोई इलेक्ट्रॉन लेता है उस पर चार्ज माइनस का आ जाता है, माइनस का चार्ज बराबर है, कैंसिल हो गया, ए बी नाम का कंपाउंड बन जाएगा। कितना प्यारा सवाल है, बहुत प्यारा, डन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। अरे बायो का सवाल है मैम।
इस चैप्टर से ना अगर रिफ्लेक्स एक्शन तुम लोगों ने नहीं पढ़ा तो तुम बहुत बड़ी गलती कर दोगे, क्योंकि इससे एमसीक्यू में भी क्वेश्चन बनेंगे और दो नंबर वाले में भी क्वेश्चन बनेंगे और चार नंबर वाले में भी क्वेश्चन बनेंगे। मतलब हर हर पैटर्न में तुम्हारा ये वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है अलग अलग लेवल पर। तो what is a reflex action? Reflex action होता है बेटा एक सडन इनवॉलेंट्री। इनवॉलेंट्री का मतलब हो गया जो तुम्हारे कॉन्शियस विल में ना हो, एकदम से हो जाना, बस वो हो गया तुमसे, ठीक है। सडन इनवॉलेंट्री, और ये कोई एक्शन भी नहीं, एक तरह का रिस्पॉन्स होता है। किसके अगेंस्ट? स्टिमुलाई के अगेंस्ट। वो स्टिमुलस तुम्हें कहीं से भी मिल सकती है। फॉर एग्जाम्पल, तुम्हें पता नहीं था तुम्हारे आगे जो ग्लास रखी हुई है उसमें खौलता हुआ पानी है, तुम उसे पकड़ लिए और जैसे ही तुमने पकड़ा तुम्हें, तुमने उसे छोड़ दिया और तुमने वो कॉन्शियस विल से नहीं किया, वो हो गया अपने आप। तो भाई जिस चीज में दिमाग ही नहीं लग रहा है उसमें ब्रेन का इन्वॉल्वमेंट ही नहीं होगा, तो भाई इसमें किसका इन्वॉल्वमेंट होगा? कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन हो रहा है, तो कौन कोऑर्डिनेट कर रहा है इस मूवमेंट को, इस तरह के रिएक्शन को? तो यहाँ पर ब्रेन जो है ना बेटा, ये स्विच ऑफ रहता है, इसका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। ये कंट्रोल होता है बाय स्पाइनल कॉर्ड और through a path, through a path, और उस पाथ को हम कहते हैं रिफ्लेक्स आर्क। यहाँ पर मैं तुम्हारा ऑलमोस्ट दो क्वेश्चन एक साथ सॉल्व करवा रही हूँ। रिफ्लेक्स आर्क भी तुम्हारे क्वेश्चन में हो सकता है, यहाँ पर रिफ्लेक्स आर्क ही पूछा जाए, तुम्हारे एग्जाम में रिफ्लेक्स एक्शन की जगह रिफ्लेक्स आर्क पूछा जा सकता है। रिफ्लेक्स आर्क वो रास्ता है जिस, जिसके जरिए हमारा रिफ्लेक्स एक्शन परफॉर्म होता है और वो रास्ता स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ही होगा। तो इसमें कुछ चीजें इन्वॉल्व होती हैं रिफ्लेक्स एक्शन में, मैं तुम्हें बताती हूँ। जैसे ही कोई स्टिमुलस जनरेट हुआ, वो स्टिमुलस तुम्हारे सेंसरी न्यूरॉन्स कैच करेंगे। सेंसरी न्यूरॉन्स तुम्हारे सेंसेस में पाए जाते हैं, फाइव सेंसेस में तुम्हारे सेंसरी न्यूरॉन्स पाए जाएँगे। वो तुरंत स्टिमुलस को कैच करेंगे और वो पहुँच जाएँगे कहाँ पर? तुम्हारे स्पाइनल कॉर्ड में, तुम्हारे स्पाइनल कॉर्ड में। वहाँ से ये मोटर न्यूरॉन को सिग्नल देगा कि भैया कुछ मूवमेंट कराओ क्योंकि ये गलत हो रहा है, यहाँ पे ब्रेन का तो इन्वॉल्वमेंट नहीं, नहीं मेरा इन्वॉल्वमेंट है। तो ये मोटर न्यूरॉन को बोलेगा कि तुम इफेक्टर मसल्स, इफेक्टर मसल या ग्लैंड का को एक्टिव करो। अब मान लेते हैं, मान लेते हैं कुछ हुआ नहीं है, तुमने कुछ टच नहीं किया, कुछ भी नहीं हुआ, टीचर आती है और एकदम से तुम्हारा नाम तेजी से कॉल आउट करती है, तुम बिना सोचे समझे खड़े हो जाओगे डर के मारे। ये भी एक तरह का रिफ्लेक्स एक्शन है, है ना? और तुरंत तुम्हारा एड्रेनालिन रश होने लग जाएगा, ये भी एक तरह का रिफ्लेक्स एक्शन ही है। तो ग्लैंड या मसल ये दोनों एक्टिवेट हो सकते हैं जब रिफ्लेक्स एक्शन होना होगा तो। अब विद इन मिली सेकेंड्स ये सारी चीजें हो रही होती है। तो this is reflex action, a sudden involuntary response to stimuli, और उसका ये पूरा रिफ्लेक्स आर्क तुम दिखा सकते हो, रिफ्लेक्स आर्क को डिफाइन कर सकते हो। अगर ये ज्यादा नंबर का क्वेश्चन पूछा जाए तो दो नंबर का है तो तुम सिर्फ और सिर्फ सिंपल रिफ्लेक्स एक्शन डिफाइन कर दो। और आगे वाले पार्ट में अगर हम देखें तो mention the part of the brain That is involved in the following. किसमें किसमें ये पार्ट, कौन कौन सा पार्ट ऑफ ब्रेन इन्वॉल्व है? Walking up in a straight line, तो तुम्हें पता है कि हमारे ब्रेन में जो तीन, अ, मेजर पार्ट्स होते हैं, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन, उनमें से जो सेरिबेलम वाला पार्ट होता है, सेरिबेलम इन्वॉल्व होता है वॉलंटरी एक्शंस के लिए, तो this will be cerebellum. Picking up a pencil, again ये भी तुम अपने कॉन्शियस विल से कर रहे हो, तुम खुद से, तुम्हें पता है कि पेंसिल नीचे गिरी है, तुम्हें उसे उठाना है, तो ये तुम खुद कर रहे हो और इसमें तुम्हारे वॉलंटरी मसल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो ये वॉलंटरी एक्शन कहलाएगा। वॉलंटरी एक्शन, एक्शन के लिए again cerebellum is responsible. Blood pressure, blood pressure तुम्हारे कंट्रोल में भी नहीं है, कुछ नहीं, तो ये सीधा सीधा हमारा जो, अम, मेडुला ऑब्लोंगेटा है वो रिस्पॉन्सिबल होगा इसके लिए, medulla oblongata. And question being asked by the teacher in a class, हम तुमसे क्वेश्चन पूछते हैं तो तुम दिमाग लगा रहे हो ना, दिमाग का कौन सा पार्ट ज्यादा इन्वॉल्व हो रहा है तुम्हारे में? सेरिबेलम तो नहीं हो रहा होगा, मेडुला भी नहीं हो रहा होगा, cerebrum that is responsible for memory, intelligence, learning, है ना। तो ये सारी चीजें जहां पर इन्वॉल्व हो रही है, सेरिब्रम हमारा सबसे largest part of the brain is responsible, cerebrum. Now ये थोड़ा सा लास्ट वाला ना, थोड़ा सा सोचने वाला वो, अ, क्वेश्चन है, change in size of the pupil in response to intensity of light. तो ये तुम्हारा थोड़ा बहुत फिजिक्स से भी रिलेट कर रहा है, आई वाले टॉपिक से, तो वहां पर भी तुम लोगों ने पढ़ा होगा कि कैसे, अ, लाइट, अ, आयरिस पर टकरा रही है और फिर कैसे बीम बन रहा है, क्या-क्या सारी चीजें हो रही है एंड एवरीथिंग। बट यहाँ पर अगर हम बायोलॉजी से इसको कनेक्ट करें तो प्यूपिल का साइज कभी-कभी बढ़ जाता है, कभी-कभी घट जाता है। तुम्हें पता है ये डायलेशन और कॉन्ट्रैक्शन कब हो रही है प्यूपिल के साइज में। जब भी तुम कोई ऐसी चीज देखते हो ना जिससे तुम्हें एक्साइटमेंट फील हो, तो वो प्यूपिल का साइज बढ़ जाता है। या तुम अगर डार्कनेस में चले गए हो तो प्यूपिल का साइज थोड़ा बढ़ जाएगा। जैसे तुम हाई इंटेंसिटी ऑफ लाइट में जाओगे प्यूपिल का साइज डिक्रीज हो जाएगा। क्या ये तुम खुद से कर रहे हो? क्या ये तुम खुद से कर रहे हो? तुम अपने आप से अपने प्यूपिल का साइज इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो? नहीं, कोई नहीं कर सकता है। दिस इज, दिस जादू इज नॉट पॉसिबल बिकॉज ये क्या है, इनवॉलेंट्री एक्शन है। और अगर इनवॉलेंट्री एक्शन है तो obviously medulla will be responsible for this action. अगर चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला पार्ट तो कुछ भी नहीं है। हम्म, how does our body respond when adrenaline is secreted into blood? चलो बहुत बढ़िया, मैं ना तुम्हें एक एग्जाम्पल दूंगी। जैसे ही मान लो तुम जा रहे हो स्कूल और सामने से तुम्हारी क्रश तुम्हारे सामने से ऐसे गुजरी है और एकदम से तुम्हारी हार्ट बीट चेंज, अ, मतलब इंक्रीज हो गई, एकदम दिल जोर जोर से धड़क रहा है, भाई कुछ तो हो रहा है, पसीने पसीने हो गए, क्या हुआ तुम्हें, अभी अभी तुम्हें क्या हुआ? तुम्हारी बॉडी में एड्रेनलिन रश हो गया। और ये एड्रेनलिन रश जब होता है ना, इसको बेटा हम कहते हैं फाइट और फ्लाइट हार्मोन, फाइट और फ्लाइट हार्मोन। इसका मतलब है कि ये हार्मोन जब रिलीज होता है तो वो हमारी बॉडी को प्रिपेयर करता है कि या तो यहाँ लड़ाई होने वाली है या तो कोई भागने वाला है जिसकी ये बॉडी है। अब उसे ना डिफ्रेंशिएशन नहीं समझ में आ रहा है कि कुछ और ही हो गया यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में जब एड्रेनलिन रश होगा हमारी बॉडी में तो हमारी बॉडी एक इमरजेंसी सिचुएशन के लिए खुद को प्रिपेयर कर देगी कि कुछ तो बहुत भयंकर सा हो गया भाई, कुछ क्रेजी सा हो गया इसके साथ, या तो अब ये भागेगा या तो उस चीज़ को फेस करेगा और उसको इस चीज़ के लिए एनर्जी चाहिए। जैसे ही तुम्हारी बॉडी में एड्रेनालिन रश हुआ ना, तुम्हारा मुंह सूखने लगेगा, तुम्हारी हार्ट बीट इंक्रीज होने लगेगी। तो बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड कर रही है, लिखो हार्ट बीट इंक्रीजेस, है ना, प्यास लगनी शुरू हो जाती है तुम्हें, थर्स्ट इंक्रीजेस, तुम्हारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है भाई, चेहरा बिल्कुल लाल हो जाता है तुम्हारा। तुम बस इस सिचुएशन को ही समझ लेना, इमेजिन कर लेना, और जो जो चीज़ें तुम्हें खुद एक्सपीरियंस होती है वही सारी चीज़ें एड्रेनलिन रश में हो रहा होता है। बीपी तुम्हारा इंक्रीज हो जाएगा, तुम्हारा जो स्टमक में डाइजेशन का प्रोसेस है ना वो थोड़ी देर के लिए रुक जाएगा, यानी कि डाइजेशन वाला प्रोसेस स्लो डाउन हो जाता है। ऐसा क्यों होता है बच्चों? क्योंकि अभी बॉडी ना अलग ही सिचुएशन के लिए खुद को प्रिपेयर कर रही है, इमरजेंसी के लिए खुद को प्रिपेयर कर रही है। तो जितना भी ब्लड का फ्लो रिक्वायर्ड होता है डाइजेशन कराने के लिए, डाइजेस्टिव ऑर्गन्स को ज़रूरत होती है, वो डाइजेशन को स्लो डाउन करा के बाकी तुम्हारे मसल्स और तुम्हारे बोन्स के पास वो रश ब्लड का भेजता है कि भैया अगर भागने की जरूरत पड़ी ना तो हम हैं तुम्हारे साथ, तुम बिल्कुल मत डरना, हम तुम्हारा डाइजेशन थोड़ा सा धीमा कर देंगे पर तुम भाग जरूर जाओगे लंबे दौड़ मारकर। तो ये हो जाता है कि तुम्हारा डाइजेशन थोड़ा सा स्लो डाउन हो जाएगा। बाकी की जो एक्टिविटीज होती है वो भी थोड़ी बहुत स्लो डाउन हो जाती है, जितने भी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम वाली एक्टिविटीज है वो सब इंक्रीज हो जाएगी। तो ये सारे पाँच छह पॉइंट्स अगर तुम लोग लिख देते हो बहुत है, काफ़ी है। And you can elaborate in your own words also. तुम लोग मुझे बताओ, यहाँ पर मैंने चार पॉइंट्स ऐसे लिखे, तुम लोग मुझे कमेंट बॉक्स करके बताओ कि इसके अलावा तुम्हारी बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं जब तुम्हें एड्रेनलिन रश होता है तो। Okay, moving on to the next question. Uh, genotype of a plant bearing purple flowers is cap-, capital P, capital P, and one with white flowers is small p, small p. When these are crossed, what color of the flowers would you find in F1 progeny? अरे यार कुछ नहीं है, ये जेनेटिक्स का सबसे फुद्दू टाइप क्वेश्चन है, मैं बताती हूँ।
जीनोटाइप फिनोटाइप तो तुम्हें पता है ना, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन को हम जीनोटाइप कहते हैं, फिजिकल फीचर को हम फिनोटाइप कहते हैं। तो यहाँ पर एक जो पर्पल फ्लावर है ना, वो डोमिनेटिंग फ्लावर है, डोमिनेटिंग कलर है उस फ्लावर का, और वो है कैपिटल पी कैपिटल पी। और जो व्हाइट फ्लावर है वो रिसेसिव फ्लावर है, व्हाइट वाला जो है वो रिसेसिव फ्लावर है, वो छोटा पी छोटा पी है। अब अगर हम इसको क्रॉस करेंगे तो क्रॉस करने के लिए कुछ नहीं, हमें तो पहले गैमीट को सेग्रीगेट करना पड़ेगा ना, तो इसके दो तरीके के गैमीट्स निकलेंगे पी, यानी एक तरह से समझ लो इसको अनडो कर देते हैं, इसका कैपिटल पी और इसमें बना स्मॉल पी, इन दोनों को अगर हम क्रॉस करेंगे एफ वन जनरेशन बनेगी, तो बनेगा कैपिटल पी स्मॉल पी। तुम्हें पता है कि अगर एक भी डोमिनेटिंग एलील प्रेजेंट है तो वो डोमिनेटिंग कैरेक्टर को ही शो करेगा। तो बेटा जी इसका ना फिनोटाइप तो पर्पल ही होगा, पर इसका जो जीनोटाइप होगा वो होगा heterozygous dominant, not homozygous. Homozygous में दोनों कैपिटल पी होने चाहिए या दोनों स्मॉल पी होने चाहिए, दोनों एक जैसे जाइगोट्स होने चाहिए। लेकिन अगर यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ एलिल है, एक कैपिटल एक स्मॉल, यानी एक डोमिनेट, डोमिनेटिंग एक रिसेसिव, तो इसको हम कहेंगे हेटेरोजाइगस डोमिनेंट। ये हो गया इसका जीनोटाइप, और पर्पल कलर का ही ये फ्लावर बनेगा, ये हो गया इसका phenotype. What colour of the flower would you find in the F one progeny? This is F one progeny. पहले वाले का आंसर है तुम्हारा पर्पल, ए का तुम्हारा आंसर है पर्पल। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, give the percentage of white flowers अगर एफ वन प्लांट को सेल्फ पॉलिनेट कर दिया तो, यानी कि हमें एफ टू जनरेशन निकालनी है ना अब, तो एफ टू जनरेशन जब हम निकालते हैं तो एफ वन जनरेशन को ही हम सेल्फिंग करा देते हैं, उसका सेल्फ पॉलिनेशन करा देते हैं। तो सेल्फ पॉलिनेशन कराएँगे, दो तरीके के एलिल्स हैं, तो एक कैपिटल पी एक स्मॉल पी। ये मान लो एक पेरेंट का हो गया, दूसरे पेरेंट का भी कैपिटल पी और स्मॉल पी। जब हम इसका पुनेट स्क्वायर बनाएँगे हमें एक मिलेगा होमोजाइगस डोमिनेंट, हमें दो मिलेंगे, दो मिलेंगे हेटेरोजाइगस डोमिनेंट, और एक ही छोटू सा हमें रिसेसिव मिलेगा। तो परसेंटेज किसका पूछ रहा है? व्हाइट फ्लावर का पूछ रहा है। और तुम्हें पता है कि व्हाइट फ्लावर यानी कि रिसेसिव कैरेक्टर तभी शो करता है जब वो होमोजाइगस कंडीशन में होता है, हेटेरोजाइगस कंडीशन में हमेशा डोमिनेंट कैरेक्टर ही एक्सप्रेस होगा। यहाँ पर बस एक ही फ्लावर, चार में से एक ही फ्लावर है जो व्हाइट है, तो चार में से एक है यानी 25% होगा। तो इसका क्या परसेंटेज हुआ बेटा? इसका परसेंटेज हो गया 25%। In what ratio would you find capital P capital P and capital P small p in F two gen, uh, F two progeny? तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है कि चार फ्लावर बने हैं ना। अच्छा ये बोल रहा है draw flow chart in support of your answer, ऐसे ही बना देना है तुमको, जो मैंने किया यहाँ पर सेम यही कर देना है। तो चार फ्लावर में एक है कैपिटल पी कैपिटल पी और दो क्या है, दो है Capital P small P, ratio क्या हो गया, वन इज टू टू हो गया। सिंपल सी बात है, कुछ नहीं करना। और अगर इसमें capital P capital P capital P small P and small P small P ये भी पूछता तो one is to two is to one हो जाता, जो कि क्या है इसका, क्या है इसका जीनोटाइप है या फिनोटाइप है? जीनोटाइप है। फिनोटाइप इसका हो जाएगा थ्री इज टू वन, क्योंकि तीन जो होंगे ना वो पर्पल होंगे और एक ही जो होगा वो वाइट होगा। डन। तो ये हो गया जीनोटाइप। यहाँ पर जो बी वाला क्वेश्चन है, गिव द परसेंटेज, ये बी वाले क्वेश्चन का आंसर हो गया। और इसमें से ना मैं वन हटा देती हूँ, वन इज टू टू ही रखते हैं इसको, और ये हो गया सी वाले क्वेश्चन का आंसर। सो सारे क्वेश्चंस हो गए। Moving on to the next question, इसको तो हटा दो भाई, ये वाली स्लाइड तो रिक्वायर्ड नहीं थी। अब आ जाते हैं हम दूसरे क्वेश्चन पर।
चलिए भाई, फिजिक्स का एक सवाल आ रहा है, a converging mirror. Converging mirror सुनते ही क्या आता है मन में? कन्वर्जिंग मिरर सुनते ही मन में आता है concave mirror forms a real image of height 4 centimetre. यानी हमें यहाँ पे एक रियल इमेज की हाइट, हाइट मतलब एच टू हो गया क्योंकि इमेज की हाइट है और रियल है तो रियल के साथ क्या होता है, इन्वर्टेड होता है, तो माइनस फोर लगाना है, माइनस नहीं लगाया तो गड़बड़ हो जाएगी। Of an object of height, object की जो हाइट है वो 1 सेंटीमीटर है जो कि प्लस में रहती है। Place 20 centimetre away from the mirror, away from the mirror मतलब पोल से, तो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है हमारे पास माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर पे। कैलकुलेट द इमेज डिस्टेंस, सबसे पहले आपको इमेज डिस्टेंस निकालना और फोकल लेंथ उसके बाद निकालनी है। तो क्या प्लान है भैया? अच्छा एक बात और बताना चाहूँगा, जिस फॉर्मेट में क्वेश्चन पूछा हो उसी फॉर्मेट में आंसर दिया करो, बेहतर रहता है। जैसे मैं चाहूँ तो यहाँ पे, अ, वी तो मुझे निकालना ही पड़ेगा। कभी कभार ऐसा होता है कि पे-, सेकंड पार्ट का आंसर भी आप पहले निकाल सकते हो, बट ट्राई किया करो उसको अवॉइड करना। जैसे यहाँ पे आपसे पहले इमेज डिस्टेंस बोला है तो इमेज डिस्टेंस ही निकालेंगे, और यहाँ पे तो हमारे पास खैर चॉइस भी नहीं है। अब मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूले होते हैं, एक होता है H two by H one और एक होता है माइनस वी बाई यू, क्योंकि मिरर है तो माइनस वी बाई यू होगा। एच टू मेरे पास माइनस फोर है, ये मेरे पास वन है, वी मुझे निकालना है और यू मेरे पास माइनस ट्वेंटी है, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, वी मेरे पास आ गया 80 सेंटीमीटर। अब माइनस से माइनस कैंसिल हुआ तो एक माइनस बच गया, और आंसर माइनस आना भी चाहिए क्योंकि इमेज रियल एंड इन्वर्टेड है और रियल एंड इन्वर्टेड के हिसाब से यहाँ पे माइनस आएगा। तो लास्ट में आप स्टेटमेंट लिख देंगे कि image is formed at 80 centimetre in front of mirror. इसके बाद फोकल लेंथ तो निकालना बहुत ही आसान है, one upon F is equal to one upon V plus one upon U आ जाएगा। तो फोकल लेंथ हमारे को निकालनी है, ये हमारे पास माइनस एटी आया है प्लस माइनस यू हमारे पास कितना है भैया, माइनस ट्वेंटी है। तो वन अपॉन एफ, एट्टी और ट्वेंटी का एलसीएम एट्टी हो गया। यहाँ पे हमारे पास आ गया माइनस वन और यहाँ पे हमारे पास आ गया है माइनस फोर, सही है। तो यहाँ से हमारे पास वन अपॉन फोकल लेंथ आ जाती है minus five by eighty which is minus eighty by five, और माइनस में आनी चाहिए बिकॉज हमारे पास कौन सा मिरर है, कन्वर्जिंग मिरर है। तो यहाँ से फोकल लेंथ हमारे पास कितनी आ गई भैया, सिक्सटीन आ गई है ना, सिक्सटीन आ गई, पाँच छह सात आठ, तो माइनस सिक्सटीन सेंटीमीटर आ गई, माइनस सिक्सटीन सेंटीमीटर आ गई, ठीक है जी, डन है। और लास्ट में स्टेटमेंट लिख देंगे, focal length of converging mirror is sixteen centimetre. बहुत आसान क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। A torch bulb is rated five watt and 500 milli ampere लिखा हुआ है, ध्यान रखना। How much energy will be consumed if the torch is lighted for four hours? चलो आओ एक एक करके इन सवालों को बनाते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले हम लोगों को बोला है एनर्जी कंज्यूम्ड, तो क्या हमें एनर्जी निकालने के लिए पहले पावर निकालनी पड़ेगी? बिल्कुल निकालनी पड़ेगी। पावर का फॉर्मूला क्या होता है? V इंटू में आई होता है। V कितना है हमारे पास? पांच है। I कितना है? 500 मिली एम्पियर है। मिली को कन्वर्ट करने के लिए हम लोग इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, तो 5 इंटू में 0.5 आ गया, विच इज 0.25 वॉट आ गया। अ टॉर्च बल्ब, तो 0.25 वॉट तो बहुत ही कम है, ठीक है, अब कम है तो है, बट uh, कोई बात नहीं, 0.25 वॉट आ गया। How much energy will be consumed? अब एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? एनर्जी का फॉर्मूला होता है हमारे पास पावर इनटू में टाइम। पावर कितनी आई है हमारे पास? 0.25, और टाइम कितना है हमारे पास? 4 आवर्स है। आवर्स को 3600 से मल्टीप्लाई किया ताकि आंसर किस में आ जाए हमारे पास, सेकेंड से, आवर से सेकेंड में आ जाए। एक बार मैं इसको सॉल्व कर लेता हूं। तो यहां पे हमारे पास आ जाता है 0.25 इंटू में 4 इंटू में 3600। तो यहाँ पे अरे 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 हाँ सॉरी, 0.25 इंटू में 4 तो 1 ही हो जाएगा ना। <laughs> मैं आंसर देख के घबरा गया, मैंने कहा कैलकुलेटर ने कुछ दिया ही नहीं, बट एक्चुअली वो 3600 जूल्स ही है, ठीक है। बाकी मुझे यहाँ पे एक बल्ब की पावर काफी कम लग रही है, बट ठीक है, बहुत छोटा बल्ब होगा टॉर्च में लगा हुआ, तो ऐसा मान सकते हैं। बी पार्ट कह रहे हैं what current should flow through the torch bulb if it is connected to 100 watt supply. देखो जब हम लोगों को ऐसा बोला जाए, अभी हमने इसको 10 वॉट, अभी हमने इसको 5 से कनेक्ट किया है, अब अगर हम इसको 10 से कनेक्ट कर देंगे तो क्या होगा? आपके पास दो ऑप्शन है। पहला एक लॉन्ग मेथड जिसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि रेजिस्टेंस तो कांस्टेंट रहता है और ओम्स लॉ के हिसाब से वोल्टेज और करंट आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। वोल्टेज और करंट आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर मैं वोल्टेज को देखो डबल कर रहा हूं तो करंट भी क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। आप सबको पता है V is proportional to I है। तो अगर हमने वोल्टेज को डबल कर दिया है तो करंट को भी क्या होना चाहिए, डबल, ताकि रेजिस्टेंस जो है वो कांस्टेंट रहे। तो जो नया वाला करंट फ्लो होगा वो डबल हो जाएगा। तो टू इंटू में 500 का मतलब है 1000 milli ampere, which is 1 ampere, which is 1 ampere. ठीक है। What could be the commented, what could be commented upon the power consumed by the bulb in both the cases? दोनों केसेस में आपको पावर पता नहीं है। देखो जब हम लोग वोल्टेज को चेंज करते हैं तो पावर का फॉर्मूला V इंटू में I लगा सकते हो, लेकिन I बदलेगा, और आप V स्क्वायर बाय R भी लगा सकते हो, ये आपकी चॉइस है। बट आपको क्या बताना है कि क्या पावर में कोई बदलाव आएगा। आओ देखो, ये वाला पार्ट थोड़ा सा अच्छा पार्ट है। जो पहला वाला केस है उसमें पावर होगी वोल्टेज का स्क्वायर अपॉन में रेजिस्टेंस, ये फॉर्मूला लगा सकता हूं। और दूसरे वाले केस में होगा वोल्टेज का स्क्वायर अपॉन में रेजिस्टेंस। अब रेजिस्टेंस तो सेम रहेगा। पहले वाले केस में वोल्टेज हमारे पास 5 थी तो 5 का स्क्वायर अपॉन में, लेकिन रेजिस्टेंस सेम रहेगा। और दूसरे वाले केस में 10 का स्क्वायर अपॉन में रेजिस्टेंस आ जाएगा। आपको इनकी पावर को कंपेयर करना है बेसिकली। तो P1 अपॉन P2 क्या आ जाएगा, R से R कैंसिल हो जाएगा, R से R कैंसिल हो जाएगा, ऊपर मेरे पास आ जाएगा 25, नीचे आ जाएगा मेरे पास 100, तो पावर वन बाय फोर हो जाएगी। और होनी भी चाहिए बिकॉज, अ, पावर जो होती है वो वोल्टेज के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है अगर रेजिस्टेंस वाले फॉर्मूले को लेते हैं, बिकॉज रेजिस्टेंस कांस्टेंट। आप करंट वाले फॉर्मूले को भी ले सकते हो, आंसर सेम आएगा बिकॉज करंट भी तो आधा हुआ है, करके देख लेना, आंसर वन इज टू फोर ही आएगा। यानी कि अगर आपने वोल्टेज को डबल किया है तो पावर 4 गुना बढ़ जाएगी। एनसीईआरटी का दूसरा, पहला या दूसरा एमसीक्यू भी है ये, नहीं पहला नहीं है, पहले 5 एमसीक्यूज में से कोई एक है, मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन सेम एमसीक्यू है जहां पे आपको पावर को डबल कर दिया है, वोल्टेज को डबल कर दिया, तो पावर 4 गुना बढ़ती है, ध्यान रखना, क्योंकि फॉर्मूला लगाना होता है वी स्क्वायर बाय आर। अगर आप V इंटू में आई लगाते हो तो ये भी ध्यान रखना कि अगर आपने इसको डबल किया है तो ये भी डबल होगा, तो फिर से वो 4 गुना ही होगा। तो ये भी ध्यान रखना कि पावर में फॉर्मूला कौन सा लगाना है। डन है। चलिए, a circuit is shown in the diagram given below. बहुत बढ़िया, क्या है सर्किट देखो, ये पॉजिटिव है, सब कुछ ठीक है, आर वन से कनेक्टेड है, इसके अक्रॉस वोल्टेज 6 है, इसके अक्रॉस वोल्टेज 12 है, तो हम करंट निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट तो सेम रहेगा।
Find the value of R, find the reading of ammeter, सबसे आसान काम। Find the potential difference across the terminal of the battery, यानी टर्मिनल ऑफ द बैटरी, बेटा लाल रंग से लिख लो, कहीं पे लाल रंग से लिख लो। टर्मिनल ऑफ द बैटरी का मतलब है टोटल पोटेंशियल पूछा है, टोटल वोल्टेज पूछा है, जो कि ये प्लस ये होगा, जो कि साफ दिख रहा है छह प्लस बारह होगा। इसका आंसर तो पहले ही पता है, छह प्लस बारह विच इज अट्ठारह वोल्ट, ये पहले ही पता है हमें। अब अब आर निकालते हैं। आर से पहले हमें इसके अंदर से आई निकालना होगा, ए पार्ट करवा रहा हूं। आर के लिए पहले आई निकालना होगा। आई का फॉर्मूला क्या होता है, we by are. इसके अक्रॉस, इसके अक्रॉस we कितना है, बारह है, और इसका आर कितना है, छह। करंट आ गया दो एम्पियर। सीरीज में करंट हमेशा सेम रहता है, तो अगर इसके अक्रॉस दो एम्पियर जा रहा है तो इसके अक्रॉस भी दो एम्पियर जा रहा होगा। तो आर वन के अक्रॉस करंट कितना है, दो एम्पियर, और इसका वोल्टेज कितना है, छह। हो गया काम। अब आर का फॉर्मूला क्या होता है भैया, ओम्स लॉ के हिसाब से V is equal to I R, तो आर का फॉर्मूला क्या होता है, V by I, सही है। V कितना है, छह है, आई आपने निकाला है दो है, काट दो भैया, कितना आ गया, तीन ओम आ गया। सिंपल, पहला पार्ट हुआ है अभी, पहला पार्ट हुआ है। रीडिंग ऑफ एमीटर, अरे निकाल चुके हैं, देखो मैं इसकी बात कर रहा था। अब यहाँ पे ना चाहते हुए भी पहले हमें करंट निकालना पड़ा, बट एक्चुअली करंट हमें बी पार्ट में निकालने को बोला है, तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, बस लास्ट में लिख देंगे कि रीडिंग हम निकाल चुके हैं जो कि दो एम्पियर है, और ये मैं आपको पहले बता चुका हूं। इससे बहुत ज्यादा मुश्किल मुश्किल सवाल सॉल्व किए हुए हम लोगों ने। अगर आपने इलेक्ट्रिसिटी के पिछले लाइव सेशंस देखे हैं या इस साल जब हम लोग लाइव आएंगे, ये सवाल बहुत आसान सवाल है, लेकिन सच बता रहा हूं, देखो फैक्ट ये है, लास्ट सोलह साल पंद्रह साल में यही लेवल रहा है वैसे इलेक्ट्रिसिटी के क्वेश्चन का। हम हमेशा बहुत सारे सवाल बनाते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, बट पता नहीं क्यों इलेक्ट्रिसिटी से कभी मुश्किल सवाल आया ही नहीं, बहुत ज्यादा मुश्किल। इस बार आ जाए, यू नेवर नो, इसलिए लेवल पांच तक जाएंगे सैंपल पेपर्स में, ध्यान रखना, भूलना मत, सेशन को एंड तक देखना है और लास्ट में कमेंट में लिखना है आपको कि आपको कितने नंबर मिलते हैं अगर ये पेपर आपका आता तो। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं भाई। अगला सवाल आ रहा है, व्हाट आर हाइड्रोकार्बन्स। हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं भैया? ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन होता है, बस उन्हें हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। Write the name and structure, uh, structural formula of any, any saturated carbon. अब एनी बोला है तो मेहनत क्यों करेंगे भैया, एनी बोला है तो मीथेन करेंगे। अरे जब एनी बोला है तो मीथेन करेंगे ना भैया, क्यों इथेन क्यों प्रोपेन। और अनसैचुरेटेड बोला है तो भैया मीथेन और मिथाइन तो कुछ होता नहीं है, तो इथीन कर देंगे, इथीन कर देंगे। Formula C two H four, double होता है, डबल होता है, ठीक है। और अगर यहीं पे मैंने इथाइन लिखा होता तो सी टू एच टू हो जाता। How can an unsaturated hydrocarbon made saturated by the process of hydrogenation? कर रहा हूं, आपको रिएक्शन भी कर रही है और कैटलिस्ट यूज भी लिखना है, वो तो लिखना ही पड़ेगा। आ जाओ भाई, सेकेंड में अनसैचुरेटेड को सैचुरेट में कन्वर्ट करने के लिए प्रोसेस का नाम है हाइड्रोजिनेशन। बाय हाइड्रोजिनेशन, हाइड्रोजिनेशन में क्या करते हैं, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन लेते हैं, उसमें हाइड्रोजन डालते हैं और कैटलिस्ट डालते हैं निकल। निकल के अलावा आप इसमें प्लैटिनम, पैलेडियम कैटलिस्ट भी यूज कर सकते हो, बट क्योंकि एनसीईआरटी ने निकल ज्यादा यूज किया हुआ है, निकल ही किया हुआ है, तो आप पंगे मत लेना कि प्लैटिनम करो। बट अगर एग्जाम में प्लैटिनम आ जाए तो घबराना मत, हम प्लैटिनम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वाला बॉन्ड टूटेगा, इसको आप इलेवेंथ में पाई बॉन्ड बोलोगे, और यहां से बॉन्ड टूट जाएगा, इसके पास दो दो एच थे, इसके पास तीन तीन एच हो जाएंगे, और हम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन से सैचुरेटेड बना देंगे। थोड़ा अंग्रेजी लिख देना, by using hydrogenation we can convert unsaturated saturated, we can use nickel as a catalyst and add hydrogen into alkene to form alkane, ऐसा करके लिख देना। डन है। अच्छा, यहां पूछा नहीं है लेकिन कभी कभार पूछते हैं कि इसकी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन क्या है। सबको याद है हम इससे वेजिटेबल घी बनाते हैं, वेजिटेबल ऑयल जो कि अनसैचुरेटेड होते हैं उनसे हम वेजिटेबल घी बना सकते हैं। ये इसकी एक एप्लीकेशन है डेली लाइफ। ठीक है, बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, कह रहे हैं write the chemical formula and name of the compound which is the active ingredient of alcoholic drink. आता होगा ये तो, आता होगा ये तो, सबसे ज्यादा दिल से पढ़ाया आपने। केमिकल फॉर्मूला क्या होता है भैया, C two H five O H, और इसका नेम क्या है भैया, इथेनॉल। बायो में भी एनारोबिक रेस्पिरेशन में ये बनता ही है, और हमने इसको कैसे बनाया है, हाइड्रेशन ऑफ एल्कीन, यानी इथीन में, एल्कीन में हम लोगों ने पानी डाला है तो उससे ही बनाया हमने इसको। इसके दो यूजेस लिखना, एक तो उन्होंने अल्कोहलिक ड्रिंक लिख दिया। अब देखो यार, जब आप दो यूज पूछो और आप अल्कोहलिक ड्रिंक ही लिखोगे ना तो टीचर समझ जाएगा भैया मजेदार बच्चा नहीं है, क्योंकि एक तो लिखा हुआ है ऊपर, तो अल्कोहलिक ड्रिंक क्यों यूज कर रहे हो। बहुत सारे यूजेस हैं हमारे पास। सबसे पहला, ये बहुत अच्छा सॉल्वेंट है। आपको बताऊं हमारी लैब में आफ्टर वाटर सबसे अच्छा सॉल्वेंट इथेनॉल ही है, जो सबसे ज्यादा यूज होता है, मतलब उसके बाद एसीटोन भी है। साथ ही साथ, अ, सॉल्वेंट के साथ साथ ये इस्तेमाल होता है एज एंटीसेप्टिक, बहुत अच्छा एंटीसेप्टिक है। साथ ही साथ ये फ्यूल के रूप में इस्तेमाल होता है, कफ सिरप वगैरह, मेडिसिन वगैरह में भी इस्तेमाल होता है। Write chemical equation and name of the product formed when it's compound. ये हुआ ना प्यारा सवाल, ये अभी तक का प्यारा सवाल लगा मुझे जो एग्जाम में आने चाहिए, मतलब ये वाला बोर्ड का सवाल है, ये आता है, ध्यान रखना। कह रहे हैं आपको बताना है कि ये जो हमारा इथेनॉल है ये सोडियम के साथ कैसे रिएक्ट होता है, सोडियम के साथ कैसे रिएक्ट होता है, याद करेंगे हाइड्रोजन गैस बनाता है। इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी, शराब लेके आया था पूरी एक लीटर नहीं साढ़े सात सौ एम एल, और उसको हमने डाला था सोडियम के साथ। तो वहां पे भी आपको याद होगा, अगर आपने वो वीडियो देखी है तो हाइड्रोजन गैस निकलती है और हाइड्रोजन गैस आग पकड़ लेती है बहुत तेजी से। ठीक है जी, बैलेंसिंग वैलेंसिंग ऑर्गेनिक में जरूरत नहीं है। इसका नाम पता है सबको, इसका नाम है सोडियम इथॉक्साइड। तो सोडियम इथॉक्साइड बनता है, हाइड्रोजन गैस बन जाती है। हॉट कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, बेटा मैंने आपको बताया था एक मूवी आई थी अक्षय कुमार की, मूवी का नाम भूल गया मैं, बॉस। उसमें अक्षय कुमार एक डायलॉग मारता है ना, अपने को क्या है, अपने को तो बस पानी निकालना। और आपको यकीन नहीं होगा ट्वेल्थ क्लास में ऑर्गेनिक के अंदर 20 से 30 बार सल्फ्यूरिक एसिड यूज होता है। और ये हर एक ट्वेल्थ के बच्चे को पता है, लल्लू से लल्लू बच्चे को, कि सल्फ्यूरिक एसिड एक बहुत अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, पानी निकालने में ये मदद करता है। जब पानी निकालेंगे तो क्या होगा बेटा, देखो C H three C H two, इसके साथ कौन है, ओ एच है। अगर मैं इसके अंदर कंसंट्रेटेड H two S O four डाल दूंगा, बेटा ध्यान रखना 443 केल्विन, एनसीईआरटी ने छुपा के लिखा हुआ ये। अब मैम जो बच्चा एनसीईआरटी पॉइंट टू पॉइंट नहीं पढ़ता वो ये कभी नहीं देख पाता कि एनसीईआरटी ने मेंशन किया हुआ है। जैसे सबको पता है पीओपी को बनाने के लिए जिप्सम को गर्म करना है 373 केल्विन पे, बिकॉज एनसीईआरटी ने चिल्ला चिल्ला के लिखा हुआ है। आप जाओ अभी जाओ एनसीईआरटी खोलो, इसमें रिएक्शन के अंदर उन्होंने कहीं नहीं लिखा हुआ 443, लेकिन रिएक्शन के जस्ट ऊपर 4-5 लाइनों में छुपा के लिखा हुआ है 443 केल्विन। और एग्जाम में चेकर आधा नंबर काट सकता है इसका, बिकॉज 443 केल्विन बहुत जरूरी है यहाँ पे लिखना। यहां से OH जाएगा, यहां से H जाएगा, एक से H जाएगा, एक से OH जाएगा, पानी का लॉस हो जाएगा। डन। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, लाजवाब सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी मैम, बायो का सवाल आ गया है। हम्म।
ओके, तो देखो ये क्वेश्चन ध्यान से अगर देखोगे ना तो बस दिखने में ये बड़ा सा लग रहा है, बट है इसका आंसर वन वर्ड टाइप का ही। सो, यहाँ पे पहला पार्ट जो है इस क्वेश्चन का बच्चों वो है name one organ each in female and male reproductive system which plays the role of an endocrine gland along with the production of germ cell. Along with the production of germ cell यानी कि प्राइमरी सेक्स ऑर्गन के बारे में पूछ रहा है। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन का मतलब होता है कि ऐसा ऑर्गन जो गैमीट का प्रोडक्शन करेगा, जर्म सेल्स का प्रोडक्शन करेगा। तो primary sex organ human male और ह्यूमन फीमेल में क्या होता है? Testis and ovary respectively, right. Name one hormone secreted by each of them. बहुत इजी है, सीधा सीधा मैं बस एक एक वर्ड का आंसर लिखते जाऊंगी। अगर तुम्हारा मन करे, तुम्हारा मन ना माने तो वहां पर तुम एक एक लाइन एक्स्ट्रा लिख भी सकते हो उसके बारे में, या क्या ही लिखोगे, कुछ नहीं है लिखने के लिए। Name one organ each in female. Female की बात अगर करें तो यहाँ पर बात है ओवरी की, और मेल की बात अगर हम करें तो वो बात है टेस्टिस की। टेस्टिस अगर लास्ट में ई एस है तो वो प्लूरल है यानी पेयर ऑफ टेस्टिस, अगर आई एस है तो वो सिंगुलर है।
ठीक है। Male reproductive system which plays the role of an endocrine gland. हाँ, ये दोनों रोल भी प्ले करते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड का, क्योंकि ये हार्मोन्स भी प्रोड्यूस करते हैं। कैसे हार्मोन्स? सेक्स हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। Name the name one hormone secreted by each of them. तो ओवरी जो सिक्रीट करती है वो है ईस्ट्रोजन, जिसे हम फीमेल सेक्स हार्मोन भी कहते हैं, और टेस्टिस सिक्रीट करता है टेस्टोस्टेरोन नाम का हार्मोन, जिसको मेल्स में सेक्स हार्मोन कहते हैं। टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन एंड्रोजेंस के ग्रुप ऑफ हार्मोन का एक छोटा सा कंपोनेंट है। Where does fertilization occur in case of human female? Human female में एग्जैक्टली कहाँ पर फर्टिलाइजेशन हो रहा होता है, इसका मैं एकदम सटीक जवाब तुमको यहाँ पर लिख कर दूंगी, और वो आंसर है ampullary isthmic junction of fallopian tube. कुछ नहीं करना, जितना बड़ा क्वेश्चन है उतना ही सिंपल और one word two word type के आंसर्स हैं इसके। Name the place where the fertilized egg gets implant. तो उस प्लेस को हम वूम कहते हैं, टेक्निकली हम उसे यूट्रस कहते हैं, जहां पर इम्प्लांटेशन होती है और पूरा नौ महीने के जेस्टेशन पीरियड में जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है, दैट इज यूट्रस या फिर वूम। तो यहाँ पर हम सिंपल एक वर्ड का आंसर लिखेंगे, ब्रैकेट में आप वूम भी लिख सकते हो। थर्ड है what is placenta. Okay, now एक बढ़िया सा क्वेश्चन आया है और ये क्वेश्चन मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार बोर्ड एग्जाम में प्लेसेंटा के ऊपर पूछा जा सकता है question. What is placenta? Mention its role during pregnancy. Placenta is a connection, या एक तरह से ऐसे लिख सकते हैं कि एक ऐसा टेम्पररी ऑर्गन है जो फीटस को connects fetus to mother's uterine wall, mother's uterine wall या यूट्रस भी लिख सकते हो सिंपली, ठीक है। ये एक ऐसा टेम्पररी ऑर्गन होता है जो तभी बनता है जब इम्प्लांटेशन हो जाती है। जैसे ही इम्प्लांटेशन होगी धीरे धीरे प्लेसेंटा का डेवलपमेंट होगा। थर्ड मंथ में आते आते प्लेसेंटा कंप्लीटली डेवलप हो जाते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि प्रेगनेंसी में शुरुआत के जो तीन महीने होते हैं ना, यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर, वो बहुत क्रूशियल होता है, उसमें बहुत ज़्यादा ख्याल वगैरह रखना पड़ता है ना, ऑल दैट। तो ये है placenta. Mention its role during pregnancy. अब क्या काम है प्रेगनेंसी के टाइम पर प्लेसेंटा आखिर क्यों बनती है? सिंस ये फीटस को मदर की बॉडी से कनेक्टेड रख रहा है, तो मदर के जो भी न्यूट्रिएंट्स होंगे ना, न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन जो मदर ले रहे हैं वो पास ऑन हो जाएगा अपने फीटस पे। कहते हैं ना कि माँ जो खाती है बच्चे में वही लग रहा होता है, तो माँ को अच्छा अच्छा खाना खाना चाहिए एंड ऑल दैट। तो ये न्यूट्रिएंट्स एंड ऑक्सीजन पास होते हैं through placenta from mother to baby, from mother to fetus. अच्छा एक बात बताओ, अब जैसे जैसे फीटस बढ़ रहा है ना, जैसे जैसे उसका डेवलपमेंट हो रहा है, वैसे वैसे उसके बॉडी के अंदर बहुत सारे मेटाबॉलिक रिएक्शंस भी हो रहे हैं, मेटाबॉलिक वेस्ट जनरेट हो रहा है। तो वो वेस्ट कैसे एक्सक्रीट आउट होगा, क्योंकि वो तो अपने मम्मी के वूम के अंदर है। तो वो प्लेसेंटा के थ्रू वेस्ट जो है मदर की बॉडी में जाएगा और फिर मदर उसे एक्सक्रीट आउट करेंगी। तो दूसरा पॉइंट लिख दो, प्लेसेंटा का रोल क्या हो जाएगा, remove metabolic waste, metabolic waste from fetus to mother via placenta. किसके through? Via placenta. So this is the answer. I hope एक एक पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। ये तो ऐसा खाली स्लाइड है। अगला क्वेश्चन है draw label diagram of longitudinal section of a flower. तो फाइनली हमारे जो सारे स्लाइड्स, अ, बायो के ऐसे ब्लैंक जा रहे थे, अब हम उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। पहला पार्ट पहले इसको खप-, खत्म करेंगे, फिर बी वाले को देखेंगे। क्या पूछ रहा है, लेबल डायग्राम बनाना है लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर का। कुछ नहीं, मैंने ना लास्ट ईयर भी Class 10th वाले बच्चों को बोर्ड एग्जाम से कुछ टाइम पहले ये होमवर्क दिया था एक लाइव क्लास में कि मेरे को बनाकर और फिर मुझे मेल करके भेजना, फिर मैं देखूँगी कि कैसा तुम लोगों ने बनाया, फिर सोशल मीडिया में जहाँ पर भी तुम लोग कनेक्टेड हो वहाँ पर मेरे को भेजना। और अभी भी मैं तुम लोगों को यही बोलूँगी कि जो बच्चे भी मुझसे सोशल मीडिया पर कनेक्टेड है या किसी भी वे में कनेक्टेड हो, तो मुझे ज़रूर ये फ्लावर का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन बनाकर मुझे भेजना, वेल लेबल्ड बनाकर भेजना, so that I can see and rectify your mistakes और मुझे पता चले कि कहाँ कहाँ तुम लोग गलती कर रहे हो। तो पहले तो मैं ही बनाकर तुम्हें बता देती हूँ कि कैसा बनेगा ये। सिंपल, मैं बहुत अच्छा नहीं बनाने वाली हूँ, मैं सिंपल सा बनाऊँगी। तो ये है मान लो thalamus, this is the sepal, वो जो हरी हरी पत्तियाँ नहीं होती, ठीक है, जिसके ग्रुप को हम कैलिक्स कहते हैं। फिर यहाँ से मैं बना देती हूँ कुछ पेटल्स इस तरीके से, ठीक है। चलो ये वाला जो पार्ट होगा ना, ये होगा फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, जिसको, जिसके ग्रुप को हम गाइनीशियम कहते हैं, अदरवाइज कार्पल या पिस्टल कहते हैं। एंड यहाँ से हम निकाल देते हैं मेल का reproductive part, that is, that is stamen. बहुत ही बढ़िया सा छोटू सा बना है, बहुत सिंपल सा बना है, पर इसको मैं अगर लेबल करके तुम्हें दिखाऊंगी तुम्हें सब समझ में आ जाएगा। ये जो लंबी सी डंडी होती है ना, इसको कहते हैं पेडिसल। चाहो तो इसको भी इंक्लूड कर सकते हो, ना चाहो तो रहने दो, कोई बात नहीं। ये वाला पार्ट जो बेसल बल्जिंग बॉडी होता है फ्लावर का, वो होता है thalamus. This is the sepal. Sepal के ग्रुप को हम कहते हैं कैलिक्स। ये जो लाल लाल या सुंदर वाली जो कलरफुल, अ, पत्तियां होती है ना फ्लावर में, जो सबसे मोस्ट अट्रैक्टिव पार्ट होता है फ्लावर का, दैट इज पेटल, या फिर हम उसको कोरोला भी बोल सकते हैं अगर उसका वो ग्रुप है, अगर उसका वर्ल्ड है तो। सेपल के ग्रुप या वर्ल्ड को हम कैलिक्स भी बोल सकते हैं। ये तो हो गया जो नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट है, जो डायरेक्टली रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व नहीं होते। अब हम बात करेंगे reproductive part of the flower की। तो ये जो बिल्कुल सेंटर में तुम्हें पार्ट दिख रहा है ना, दिस इज पिस्टल या कार्पल। पिस्टल और कार्पल तीन पार्ट से बना हुआ होता है। पहला पार्ट होता है इसका स्टिग्मा, ये वाला पार्ट होता है इसका style, and this is known as ovary, ovary. और इन तीनों को मिलाकर हम कहते हैं पिस्टल या फिर कार्पल। और ये है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जिसे हम बोलते हैं स्टेमन। स्टेमन का पहला पार्ट ये होता है एंथर, जहां पर पॉलन ग्रेन्स का डेवलपमेंट होता है, और ये वाला पार्ट होता है फिलामेंट। और इन दोनों को मिलाकर हम इसको कहेंगे stamen. So this is a well labelled diagram of a longitudinal section of a flower. अगला पार्ट देखते हैं, explain the process of fertilization in flower. तो ये मैं तुम लोगों को ना इस डायग्राम के जरिए ही बता देती हूँ कि कैसे फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस कैरी आउट हो रहा है। तो यहाँ पर जो एंथर है, एंथर के ऊपर बनेंगे बहुत सारे छोटे-छोटे पॉलन ग्रेन्स, फिर होगा पॉलिनेशन। जो अगला इवेंट है ना फर्टिलाइजेशन का, वो है पॉलिनेशन। तो पॉलिनेशन जब होगा तो वही पॉलन ग्रेन्स की डस्टिंग हो जाएगी स्टिग्मा पर। वो same, uh, stig-, same flower of the plant भी हो सकता है, different flower of the plant भी हो सकता है, डिफरेंट, अ, प्लांट का भी फ्लावर हो सकता है। तो दैट डिपेंड्स कि पॉलिनेशन को आप किस तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हो। यहाँ पर पॉलिनेशन uh, मतलब अलग से नहीं पूछा गया है तो उतना करने की जरूरत नहीं है। पॉलिनेशन जब होगा, पॉलन ग्रेन्स की डस्टिंग स्टिग्मा के ऊपर होगी, तब जाकर ये pollen grains pollen tube generate करेंगे। ये pollen grains pollen tube generate करेंगे और ये पॉलन ट्यूब पहुंचेगा अंदर। अंदर में क्या है? अंदर है एक एम्ब्रियो सैक जिसके अंदर है ओवरी छोटू सी और एंटीपोडल सेल्स हैं, बीच में दो पोलर न्यूक्लियाई है और साइड में ऐसे सिनर्जिड्स हैं। तो यही पॉलन ट्यूब के थ्रू जो दो मेल गैमीट्स है ना, वो अंदर जाएँगे। और मैं तुम्हें बता रही हूँ, अब यहाँ पर देखो मैंने क्या बोला, दो मेल गैमीट। अब उसमें से जो एक मेल गैमीट है वो फ्यूज करेगा एग के साथ और बना देगा एम्ब्रियो, और दूसरा वाला जो है वो फ्यूज करेगा टू पोलर न्यूक्लियाई के साथ और वो बना देगा प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस PEN। और यही प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस आगे चलकर एंडोस्पर्म बन जाता है। एंडोस्पर्म भी दो तरीके के होते हैं, सेलुलर और फ्री न्यूक्लियर। जो आप कोकोनट वाटर में जो पानी पी रहे होते हो ना, वो फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है, क्योंकि उसमें एक ही बार एक ही सेल के अंदर कई बार न्यूक्लियस का डिवीजन हो रखा है। पर जब उन न्यूक्लियस के चारों तरफ सेल वॉल का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि वो प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस से प्राइमरी एंडोस्पर्मिक सेल बन जाएगा, तो वो व्हाइट कर्नल के फॉर्म में डिपॉजिट हो जाता है किनारे किनारे, जिसको आप एज अ कोकोनट फ्रूट खाते हो। तो ये हो गया पूरा का पूरा प्रोसेस एक्सप्लेन्ड फर्टिलाइजेशन का फ्लावर्स के अंदर। Name the parts of the flower जो डेवलप होते हैं आफ्टर फर्टिलाइजेशन इनटू। तो सीड जो होता है ना, वो बनता है ओव्यूल से। सीड बनता है ओव्यूल के फर्टिलाइज होने से, और जब ओवरी फर्टिलाइज हो जाती है तो वो फ्रूट बन जाती है। इसीलिए फल के अंदर आप बीज देखते हो, फ्रूट के अंदर आप बीज देखते हो, क्योंकि ओवरी के अंदर पाई जाती है ओव्यूल्स, बस उसी वे में। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन आपका सॉल्व हो चुका है। होप सब कुछ क्लियर हो गया होगा आपको। नाउ अब आ जाते हैं हम फिजिक्स में।
मैम मैं यहाँ पे एक सवाल पूछना चाहूँगा, क्या अब ऐसा नहीं देखा आपने पेपरों में कुछ पास दिनों में कि पूरे डायग्राम बनाने को थोड़े कम आते हैं, अब लेबलिंग ज़्यादा आती है, है ना?
हाँ, लेबलिंग ज़्यादा, लेबलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि मैं, मुझे याद है जब मैं स्कूल में होता था, अपने टेंथ में होता था, तो मेरी ड्राइंग बहुत ही गंदी थी, तो मेरे बहुत ना मार्क्स कटते थे। तो मैं हमेशा अपने बच, अपने जो दोस्त थे उनसे बात करता था, यार जिसकी ड्राइंग गंदी है उसकी क्या गलती है, वो तो Science पढ़ रहा है। तो पता नहीं सीबीएसई ने अभी लास्ट कुछ टाइम से आपको पता है प्रॉपर डायग्राम देने थोड़ा सा कम कर दिए हैं, अब वो लेबलिंग के ऊपर ज़्यादा काम करते हैं। आ सकता है डायग्राम, ऐसा नहीं है, देखो आया हुआ है इस बच्चे के पेपर में, बट ये एक प्री बोर्ड है, बोर्ड में ज़्यादा चांसेस, अगर मैं सही कह रहा हूँ मैम, तो ऐसे है ना कि ये लेबलिंग, हाँ ए बी सी डी आ जाएगी बोले,
ए बी सी डी करके दिया हुआ होगा, या फिर हो सकता है पूछ ले कि इस पार्ट का फंक्शन क्या
फंक्शन क्या है, बिल्कुल। तो ये वाले सवाल भी आएंगे, बट फिर भी आपको डायग्राम आना चाहिए क्योंकि यू नेवर नो आ सकता है। What do you mean by power of accommodation of human eye? Human eye के पास आपको पता है, अ, सिलियरी मसल्स होती हैं which can change the focal length of the lens, due to which हम पास का और दूर का देख सकते हैं। अ, इसे कहा जाता है power of accommodation. Ciliary muscles जब फोकल लेंथ को और पावर ऑफ लेंस को चेंज करती हैं, इसे पावर ऑफ एकोमोडेशन कहते हैं। रेनबो देखने के लिए दो शर्तें क्या हैं? ऑब्वियस सी बात है, रेन ड्रॉप्स होनी चाहिए, रेन ड्रॉप्स होनी चाहिए या फिर हाई मॉइस्चर होना चाहिए। सेकंड ऑब्वियस सी बात है, सन रेज होनी चाहिए, है ना भाई, ये दो कंडीशन है, ठीक है। एक और है कि सन आपके बैक पे होना चाहिए। Tarushi is sitting on the last bench in the class and find it difficult to see the board clearly. Which defect, uh, is she suffering from? तो आपको पता है अगर उसको दूर का नहीं दिख रहा है तो मायोपिया है। मैंने बताया था एक बार एक बच्चे ने आंसर शीट पे लिखा था, उसके पेपर में सवाल आया था, एनसीईआरटी का सवाल था कि एक बच्चा लास्ट बेंच पे बैठा हुआ है और उसको बोर्ड पे लिखा हुआ नहीं दिख रहा है, तो बच्चे ने लिखा था कि उसकी हाइट छोटी है। मैं सच कह रहा हूँ, उस बच्चे ने अपने आंसर शीट पे लिखा था और आगे पूछा था कि उसको ठीक कैसे करें, उसका कारण क्या है, तो उसने बायोलॉजी का सवाल बना दिया कि उसका ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन ढंग से रिलीज नहीं हो रहा है, उसको ड्वार्फिज्म हो गया। एंड अगेन जब वो क्वेश्चन का आंसर पढ़ा तो लगा कि बच्चे ने तो कुछ गलत देखा तो नहीं है, देखा जाए तो, क्योंकि ये मेंशन होना चाहिए कि उसको ढंग से इमेज नहीं दिख रही है, ब्लर दिख रही है। ब्लर लिखना थोड़ा जरूरी है यहाँ पे, और यहाँ पे क्लियरली लिखा भी हुआ है, बट ऑब्वियसली बात है ये सवाल आएगा तो आप ह्यूमन आई के रिस्पेक्ट से देखेंगे, सवाल भी वही है। Which defect is she suffering from? तो आंसर है myopia. How can it be corrected? तो मायोपिया में हम लोगों को कनकेव लेंस पहनना होता है of appropriate power. Support your answer with a suitable diagram. तो जब भी डायग्राम आए, मैंने आपको बताया है हमेशा आपको तीनों केसेस बनाने हैं। एक नॉर्मल आई, नॉर्मल आई में अगर आप इमेज को देखते हैं तो भैया पास वाली इमेज रेटिना पे बनती है, ले-, यहाँ पे लिखना होगा आपको नॉर्मल आई। लेकिन अगर जब एक इंसान को मायोपिया हो जाता है तो दूर, अब यहां पे भी कुछ बच्चे गलती करते हैं बेटा, और, और लाइन को पैरेलल लेके आना है बिकॉज आपको दूर का देखना है। तो दूर का देखते वक्त एक्चुअली जो इमेज है वो रेटिना से आगे बन जाती है, क्योंकि आपका जो लेंस है उसकी पावर कहीं ना कहीं बढ़ चुकी है, या फिर आपका जो आई बॉल है वो एक्सपैंड हो गया, अपने साइज में बढ़ गया है। अब इसको ठीक कैसे करेंगे, मायोपिया को ठीक कैसे करेंगे भैया? आपकी आंखों की जो लेंस है उसकी पावर बढ़ गई है परमानेंटली। अब आंख में लगभग लगभग एक कौन सा लेंस रहता है, कन्वेक्स। एग्जैक्टली कन्वेक्स तो नहीं कह सकते, बट ठीक है, बिहेवियर उसका कन्वर्जिंग है। तो उसकी पावर को कम करने के लिए लड़की को आंख में क्या पहनना होगा भैया, concave lens of appropriate power, जो इसकी पावर को कम कर देगा।
एंड इमेज जो है वो रेटिना पे बन जाएगी। डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, बट अक्सर बच्चे सिर्फ ये डायग्राम बनाते हैं, जब भी करेक्शन आए तीनों डायग्राम बनाने हैं बेटा, रिक्वेस्ट है, मार्क्स कटते हुए देखे मैंने बच्चों के, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। State the law of refraction. Refraction के लॉ बताने हैं। पहला law, incident ray, refracted ray and normal all lie on the same plane. Second law, the ratio of sin I by sin R for a given pair of media and color always remains constant, and this constant is also called refractive index. A, lay, a ray of light enters from medium A to medium B. Slab made up of transparent substance B. The refractive index of A and B are. अब ये सवाल क्यों अच्छा लगा मुझे, मैं आपको बताता हूं। क्योंकि अक्सर क्या होता है, जो स्लैब होती है नीचे की वो डेंसर होती है और आप लाइट रे को टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड कर देते हो। बट यहां ध्यान से देखो, जो बाहर मीडियम है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2.42 है। वैसे 2.42 डायमंड का होता है अगर आपको पता हो। और बाहर और जो अंदर स्लैब है ना भाई, कमाल की बात यह, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.67 है, 1.65 है, यानी कि कम है। अब अगर अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है तो इसका मतलब है लाइट रे कहां से कहां जा रही है, फ्रॉम डेंसर टू रेयरर जा रही है। भाई हैरान कर देने वाली बात है, मतलब हैरान कर देने वाली मतलब हमने अक्सर ऐसा देखा नहीं है। हमें अक्सर जब स्लैब के अंदर लाइट रे जा रही होती है तो रेयर से डेंसर जाती है, बेंड होती है टुवर्ड्स द नॉर्मल, लेकिन यहाँ पे लाइट रे बेंड हो जाएगी अवे फ्रॉम द नॉर्मल। ये एंगल आई बन जाना है, ये एंगल आर बन जाना है, ये मीडियम ए है, ये मीडियम बी है। Complete the path. इसके बाद कह रहे हैं on entering the medium from air the speed of light becomes half. Speed of light becomes half. आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है। सी पार्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखो refractive index of medium upon में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर क्या होगा, speed of light in air upon में speed of light in medium. अब refractive index of medium upon में refractive index of air, speed of light क्या बोला है कि मीडियम में जाके स्पीड ऑफ लाइट हाफ हो गई है, मीडियम में जाके स्पीड ऑफ लाइट हाफ हो गई है, यानी यहां पे अगर स्पीड एक्स है तो यहां पे स्पीड एक्स बाय टू हो गई है, आधी हो गई है। तो यहां पे एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, आंसर टू आ जाएगा, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ गया टू। कोई यूनिट है नहीं, बहुत सिंपल सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं भैया, अगले सवाल पे आते हैं। अरे given below are the structure of two hydrocarbons. हाँ तो ए और बी, सवाल आ गया है क्या, सवाल आ गया है क्या? अरे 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 हाँ हाँ सवाल आ गया, बीच में एक पेज एक्स्ट्रा, इसको हटाते हैं, रुको। हम्म, हाँ ठीक है, सवाल में क्या है, ये दो हाइड्रोकार्बन है, पहले में पूछा हुआ है इनका आईयूपीएसी नेम देना है। आ जाओ दे दें भैया। आईयूपीएसी नेम में क्या रखा है, एक दो तीन चार कार्बन है, चार का मतलब है ब्यूट, सब में सिंगल बॉन्ड है एन, नाम हो गया ब्यूटेन। ये ब्रांच्ड है, एक दो, दो पे कौन लगा हुआ है, देखो मिथाइल, तो टू पे लगा हुआ है कौन, मिथाइल। टोटल एक दो तीन कार्बन है, तीन का मतलब हो गया प्रोपेन, तो ऊपर वाला हो गया ब्यूटेन, नीचे वाला हो गया टू मिथाइल प्रोपेन, दोनों एक दूसरे के आइसोमर भी हैं, शायद यही सवाल आगे पूछा भी हो। Write the chemical formula of the above mention hydrocarbon, आपको केमिकल फॉर्मूला लिखना है। सब में, दोनों में ही मतलब चार कार्बन है, चार कार्बन है, और क्योंकि एल्केन है तो दुगने से दो ज्यादा, आठ से दो ज्यादा यानी कि दस हाइड्रोजन होंगे। Draw the structure of straight chain alkene if it has four carbon in the parent chain, mention the formula. अरे बस बस इतना ही काम। चार कार्बन है और चार कार्बन में डबल बॉन्ड की चेन एल्कीन क्या आनी चाहिए, एक दो तीन चार, डबल बॉन्ड की चेन मैं यहाँ लगा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दो कार्बन आ जाएँगे, हाइड्रोजन आ जाएँगे, यहाँ पे एक आ जाएगा, यहाँ पे दो आ जाएँगे और यहाँ पे तीन आ जाएँगे। अब क्योंकि चार कार्बन का है तो सी फोर और हाइड्रोजन डबल होते हैं, क्योंकि एल्कीन है तो सी फोर एच एट हो जाएगा। कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। अच्छा, ड्रॉ द स्ट्रक्चर में आप लुईस डॉट स्ट्रक्चर तब तक नहीं बनाओगे जब तक लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाने को नहीं बोला है, ठीक है। जब बोले सिर्फ स्ट्रक्चर बनाओ, ये रहा, ऐसे या फिर ऐसे भी बना सकते हो, ठीक है। ऐसे बनाना हो तो कैसे बनाएँगे, एक दो तीन चार है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, इसके पास दो हाइड्रोजन आने वाले हैं, इसके पास एक ही आने वाला है बस, इसके पास क्योंकि कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, और इसके पास लास्ट में तीन हाइड्रोजन आने वाले हैं, ये बना सकते हैं। इसको एक्सपैंडेड कहते हैं, इसे कंडेंस्ड कहते हैं ना, ठीक है। बॉन्ड लाइन या बॉन्ड लाइन तो खैर आपको बॉन्ड लाइन मेरे मुँह से निकल गया, सॉरी, ये इलेवेंथ का टॉपिक है, वो तो बनाना नहीं है, लेकिन लुईस डॉट स्ट्रक्चर भी तब तक नहीं बनाना है जब तक बोला ना जाए, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। और वाला सवाल है, if an organic compound has same chemical formula but different structure. वाह क्या मुश्किल सवाल पूछा है, क्या कहते हैं इन्हें, isomers. What is the total number of covalent bond present in A and B? अरे वापस जाओ यार ए और बी पे, चलो ए और बी पे टोटल कोवेलेंट बॉन्ड, बेटा गिनना, गिनना जिसको नहीं आता ना, काउंट करना नहीं आता, वही ये सवाल गलत कर पाएगा। वो देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो इसमें तेरह कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, इसमें भी तेरह कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं।
और देखो ऐसा नहीं है कि बोर्ड में ऐसे सवाल आते नहीं है, आते हैं, सारे सवाल ऐसे नहीं होने वाले। ये लेवल वन का पेपर है, बोर्ड में लेवल वन और लेवल फाइव दोनों ही नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना। बोर्ड में आ रहा है कुछ सवाल लेवल वन के, कुछ सवाल लेवल फाइव के, जिससे कि बनेगा लेवल थ्री फोर। लेवल फाइव के पेपर क्यों करना जरूरी है? लेवल फाइव नाइनटी फाइव से हंड्रेड तक लेके जाएगा आपको, समझ रहे हो? लेवल फोर तक के पेपर आपका नाइंटीज में ले आएँगे। वो लेवल फाइव का जो पेपर होगा उसमें से एक दो सवाल ऐसे आएँगे जो फंस जाते हैं पेपर में, समझ गए? चलो आगे क्या पूछा है, what is the total number of को हो गया, ठीक है। Write the name and molecular formula of an organic compound having its name suffixed with oic acid and two carbon. दो कार्बन है यार, दो कार्बन है तो इथ हो गया, सिंगल बॉन्ड होते हैं, ए नाम के पीछे आ रहा है, कह रहे हैं ओइक एसिड, तो कौन हो गया ये, इथेनोइक एसिड हो गया, विनेगर हो गया। करना क्या था, नाम लिखना है और फॉर्मूला लिखना है। नाम हो गया, लो formula C H three C O O H, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, डन है। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। हम्म मैम ये आपका सवाल है, हाँ जी मैम ये लीजिए।
ओके सर, चलो अब आ जाते हैं हम जेनेटिक्स के क्वेश्चन में। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन मुझे लग रहा है और थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का भी लग रहा है, तो ये हो जाएगा आसानी से। Mendel first selected pure line plants. Pure line plants पता है किसको कहते हैं? जब सेम टाइप के गैमीट्स को ही कंटिन्यूअसली जनरेशन आफ्टर जनरेशन उनकी ब्रीडिंग कराई जाती है, तो plants that produce similar traits generation after generation, कोई ट्रेट में डिफरेंस नहीं आ गया है। अब आप लोगों ने पढ़ा है ना कि मेंडल ने seven pair of contrasting character या कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट चूज किया था पी प्लांट में, कि मान लेते हैं अगर स्टेम की हाइट है तो हाइट में दो कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट होंगे, टॉलनेस भी होगा, ड्वार्फनेस भी होगा, पर प्योर लाइन में हम सिर्फ एक ही सिंगल ट्रेट को चूज करते हैं और कंटिन्यूअसली जनरेशन आफ्टर जनरेशन उसकी ब्रीडिंग कराते हैं। लेकिन उन्होंने बाद में ना क्या किया, उसका क्रॉस पॉलिनेशन करा दिया इस तरीके से कि उनमें जो कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स थे उनमें उन्होंने one trait at a time choose किया कि पहले हम एक ही ट्रेट को एक बार में क्रॉस करा के देखेंगे कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स को, ठीक है। In one such cross of breeding experiment उन्होंने क्रॉस ब्रीड किया है गार्डन पी प्लांट में राउंड सीड और रिंकल सीड के बीच में। अरे भाई बहुत इजी क्वेश्चन है यार, कुछ भी नहीं है। अगर बात करें राउंड सीड की तो जो पेरेंट होगा राउंड सीड वाला उसके पास होंगे कैपिटल आर कैपिटल आर, ऐसा मान के चल सकते हैं, और जो रिंकल्ड सीड वाला पेरेंट होगा वो होगा स्मॉल आर स्मॉल आर वाला, ये ऐसा हम मान के चल रहे हैं। तो क्या कैरेक्टर मेंडल ने नोटिस किया एफ वन जनरेशन में, जब इन्होंने एफ वन जनरेशन में ब्रीडिंग कराई ना, मतलब जब एफ वन जनरेशन निकाला तो ऐसा कुछ मिला, और जब गैमीट्स दोनों के आ रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ ये कैपिटल आर ही डोमिनेट कर रहा है स्मॉल are को, स्मॉल आर को, जिसके बाद उन्होंने निकाला था law of dominance. Principles of inheritance के अंदर जो तीन प्रिंसिपल्स मेंडल सर ने दिए थे उनमें पहला है law of dominance. Law of dominance कहता है कि जब हम दो डिफरेंट कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स को यूज करते हैं एक सिंगल क्रॉस में और जब उनकी एफ वन प्रोजनी निकालते हैं तो दो में से एक ही ट्रेट अपने आप को एक्सप्रेस करता है, दूसरा ट्रेट सप्रेस हो जाता है, खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाता। This is known as law of dominance, where capital R dominates over small r. तो क्या कैरेक्टर मेंडल ने नोटिस किया एफ वन जनरेशन में कि कैपिटल आर खुद को एक्सप्रेस करेगा और स्मॉल आर सप्रेस हो जाएगा, it will not be able to show their character in the plant. दूसरा देखो, what character plant had at position A B C and D in the checker board. Okay, तो अगर हम चेकर बोर्ड बनाए, अच्छा यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली बात है बच्चों, इस क्वेश्चन में ये मेंशन नहीं हुआ है कि कौन सा, मतलब किस तरह के कैरेक्टर्स प्लांट में हो रहे हैं A B C D position में, एफ वन जनरेशन में या एफ टू जनरेशन में, क्योंकि एफ वन जनरेशन भी हम निकाल रहे हैं तो चेकर बोर्ड में दो चार बॉक्सेस तो होंगे, एफ टू जनरेशन भी जब हम निकालेंगे तो भी चेकर बोर्ड में चार, अ, बॉक्सेस होंगे। तो दोनों को अगर हम कंसिडर कर लेते हैं, मान लेते हैं पहले हम एफ वन जनरेशन निकाल लेते हैं। एफ वन जनरेशन थी कैपिटल आर कैपिटल आर एक पेरेंट और स्मॉल आर स्मॉल आर दूसरा पेरेंट, तो इससे क्या बन रहा था, हम्म, हाँ इससे ये बन रहा था। अच्छा ये तो सारे ऐसे हो रहे हैं ना, और आर और आर सारे ही ऐसे हो रहे हैं, तो मतलब बेसिकली एफ वन जनरेशन सारे के सारे हेटेरोजाइगस हो रहे थे, सारे के सारे हेटेरोजाइगस हो रहे थे। पर मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर एफ वन जनरेशन की बात कर रही होगी। अगर एफ, एफ टू जनरेशन की भी बात कर रही होगी तो कौन से प्लांट होंगे पोजीशन ए बी सी डी में? एक, अ, ए वाले पोजीशन में होगा तुम्हारा डोमिनेंट वाला प्लांट यानी कि राउंड वाला प्लांट, बी और सी में होगा हेटेरोजाइगस डोमिनेंट यानी कि कैपिटल आर स्मॉल आर, और डी वाले पोजीशन में होगा स्मॉल आर स्मॉल आर यानी कि रिसेसिव वाला। तो इस तरीके से आप लिख लोगे what characters the plants had at position A B C D in the checker board. How many new combination of characters appeared in F two generation? नए कॉम्बिनेशन ऑफ कैरेक्टर्स कितने निकल कर आए एफ टू जनरेशन में? आप लोगों को पता है कि ऑलरेडी एफ वन जनरेशन में क्या था, कैपिटल आर और स्मॉल आर था। एफ टू जनरेशन में जाकर रिसेसिव वाला शो होना शुरू हो जाता है। यहाँ पर नेम देम लिखा है तो हम लिखेंगे Recessive homozygous, recessive homozygous, ये नया कॉम्बिनेशन है जो निकल कर आता है एफ टू जनरेशन में। Which of the parental characters appeared in F2 generation and in what proportion? Parental character कौन सा अपीयर होता है F2 generation में? तो अगेन F2 जनरे-, F1 generation में कैपिटल आर स्मॉल आर था, F2 generation में कैपिटल आर कैपिटल आर और स्मॉल आर स्मॉल आर, ये दोनों पेरेंटल कॉम्बिनेशंस निकल कर आते हैं। किस प्रोपोर्शन में? वन इज टू वन के प्रोपोर्शन में, वन इज टू वन के प्रोपोर्शन में पेरेंटल कैरेक्टर्स आर आर और ये छोटा आर छोटा आर, ये दोनों निकल कर आता है। जबकि एफ वन जनरेशन में इन दोनों में से कोई भी नहीं था, इन दोनों का इंटरमीडिएट था, यानी कि कैपिटल आर और स्मॉल आर था। तो बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन लगा मुझे ये लेवल वन के हिसाब से सर, कि अगर आप ये क्वेश्चन कर पा रहे हो ना तो आपका मतलब ठीक चल रहा है लेवल वन के अकॉर्डिंग।
यस,
तो this was all for biology. मुझे लगता है इसके बाद सीधा सीधा आपके फिजिक्स है।
हाँ जी मैम, ठीक है, ठीक है।
ओके।
लास्ट सवाल है फिजिक्स का, फिर लास्ट में आपसे बात करते हैं बच्चों। और ये ऑब्वियस है कि इसकी पीपीटी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक भी नीचे मिल जाएगा। In the given circuit A B C D, यार ये सेम डायग्राम, सेम डायग्राम बहुत सारे प्री बोर्ड में आया। मैं तो बेटा प्री बोर्ड में बच्चों को पढ़ाता हूँ, हमारी पूरी टीम पढ़ाती है, हमारे पास तो प्री बोर्ड्स बहुत आते हैं। तो ये वाला सवाल प्री बोर्ड में मैंने बहुत बार देखा है, सेम डायग्राम कॉपी पेस्ट, ठीक है ना। तो बोर्ड में ये सेम तो नहीं आने वाला, भूल जाओ, ठीक है, थोड़ा सा बदल के आ जाएगा। In the given circuit A B C D are four lamps connected with battery of sixty, sixty, uh, volt की बैटरी, और यहाँ पे करंट दे रखा है, ध्यान रखना रेजिस्टेंस नहीं गिवन है, सबके अक्रॉस आपको करंट गिवन है, three ampere, four ampere, five ampere, three ampere. Analyse the circuit to answer the following question. What kind of combination, अरे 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 पैरेलल कॉम्बिनेशन है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है, साफ दिख रहा है। अ, और आपको साथ में बताना है, explain reference to your above answer, what are the advantages. दो एडवांटेजेस बतानी है, बहुत सारी हैं। पहला, सबको सेम वोल्टेज मिलती है जिससे कोई फ्लक्चुएशन नहीं होती है। ओवरऑल रेजिस्टेंस बहुत कम होता है जिससे कि करंट सर्किट में ज्यादा होता है। और आप इंडिविजुअल ऑन ऑफ कर सकते हो, है ना। अगर मैं अपने घर में कौन सा सर्किट लगाता सीरीज, तो मुझे एक ही साथ, एक ही साथ सबको ऑन और एक ही साथ सबको ऑफ करना होता। लेकिन पैरेलल में जैसे यहाँ पे देखो एक दो तीन, किसी को एक को भी ऑन करोगे उसमें करंट जाएगा और उसको हम यूज कर सकते हैं, ये हमारे फायदे हैं। लेकिन इसका एक और पार्ट था मेरे हिसाब से, यस, अ, एक बार मैं इसको हटा दूं ताकि आप जब इस पीपीटी को देख रहे हो तो कंफ्यूज ना हो। हाँ, uh, how are the SI unit and commercial unit of electric energy related to each other? कैसे घुमा फिरा के पूछा है। एसआई यूनिट पता है आपको, जूल्स। कमर्शियल पता है, किलोवाट आवर। आधी जनता, आधी जनता किलोवाट आवर ही गलत बनाती है। किलोवाट आवर में वो के बड़ा कर देती है, के छोटा होता है, वॉट बड़ा होता है और आर का एच छोटा होता है। जब भी कोई यूनिट किसी के नाम पे रखी जाती है वो हमेशा कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट होती है। किलो किसी का नाम नहीं है, लेकिन वॉट आपको पता है, जेम्स वॉट हीट इंजन बनाया, स्टीम इंजन बनाया।
आर भी किसी का नाम नहीं है तो के छोटा आएगा, डब्ल्यू बड़ा आएगा, एच छोटा आएगा। अब आपको इसके बीच में रिलेशन बताना है। अरे अरे अरे, एक किलो वाट आवर में 36 लाख जूल होते हैं, 36 लाख जूल्स, है ना। तो अगर हम 36 लाख जूल, इसको हमने प्रूफ भी किया हुआ है वन शॉट्स के अंदर, 36 लाख जूल खर्च करोगे तो 1 किलो वाट आवर आएगा। लेकिन मेन सवाल तो ये है सर, ये सवाल लास्ट सवाल कैसे है, ये तो बड़ा छोटा था। नहीं नहीं नहीं, थर्ड पार्ट बचा है अभी। अब थर्ड पार्ट देखो, find out the total resistance. आपको टोटल रेजिस्टेंस निकालना है, तो पहले सबका आपको रेजिस्टेंस निकालना पड़ेगा, फिर पैरेलल में सॉल्व होगा। तो R one, R two, R three, R four निकलेगा। आर का फॉर्मूला क्या होता है भैया? V by I one, V by I two, V by I three, V by I four. Sir V same क्यों ले रहे हो आप? अरे क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन है, वी सबके अक्रॉस 60 है, लेकिन इसके अंदर से करंट जा रहा है 3 एम्पियर, कितना हो गया? 20 ओम। 60 है, करंट जा रहा है 4 एम्पियर, 15 ओम। 60 है, करंट जा रहा है 5, 12 ओम। 60 है और करंट शायद 3 ही है, 3 ही है, फिर से 20 ओम। अब क्योंकि ये सब लगे हुए हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन में, तो नेट रेजिस्टेंस निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four. आखिरी सवाल है, इतनी मेहनत तो बनती है। क्या है भैया? वन अपॉन ट्वेंटी है, वन अपॉन फिफ्टीन है, वन अपॉन बारह है, वन अपॉन ट्वेंटी है। मैथ्स थोड़ी कमजोर है मेरे हिसाब से, इन सबका एलसीएम 60 ही है, 60 ही है, 60 ही है भाई। यहाँ पे आ गया मेरे पास 3, यहाँ पे मेरे पास आ गया 4, यहाँ पे मेरे पास आ गया 5, यहाँ पे मेरे पास आ गया 3। बढ़िया, तो यहां से हमारे पास आर नेट कितना आ जाता है, ऊपर चला गया 60, नीचे आ जाएगा हमारे पास 4 और 6, 10 और ये 15, 15 आ गया। लो भाई मुबारक हो, सब कट गया। 4 ओम हमारे पास नेट आंसर आ जाता है और मुबारक हो, पेपर भी खत्म हो जाता है। ठीक है मैम, पेपर सॉल्व हो चुका है। अब आप सबको जैसा कि बोला गया था कि आप सबको कमेंट सेक्शन पे यह जरूर लिखना है कि आपको इसमें से कितने सवाल आते थे। अगर ये पेपर आता तो आपके 80 में से कितने नंबर आते। अगर आपके 80 में से 70 नंबर आ रहे हैं तो भाई साहब मजा आ गया। लेकिन अगर कहीं 80 में से आपके 40 से नीचे हैं, 50 से नीचे हैं, तो इसका मतलब है अभी आपको काफी मेहनत करनी है। और हम आपके कमेंट्स को जज करके ही अगला लेवल का पेपर जो है वो लेके आएंगे। किसी भी स्कूल का ही प्री बोर्ड लेके आएंगे या फिर खुद कुछ बदल देंगे। ये तो लेवल 1 था, वो सीधा पेपर ले आए और उस हिसाब से काम करेंगे।
तो जैसा कि सर ने बोला कि आपके कमेंट पे बेस करता है कि अगला जो लेवल होगा वो कैसा होगा, डिफ़िकल्टी लेवल उस पेपर की कैसी होगी। तो प्लीज़ इस चीज़ को अपना होमवर्क मान के चलो, अपनी ड्यूटी, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मानकर चलो कि ये सेशन देखने के बाद ना ही सिर्फ खुद को सेल्फ इवेल्युएट करना है बल्कि अपना फीडबैक भी देना है कि अकॉर्डिंग टू यू ये पेपर आपके लिए किस लेवल पे मॉडरेट था या इजी था या डिफ़िकल्ट था। हम अकॉर्डिंगली आपके लिए पेपर बनाएंगे और जैसे जैसे आप लेवल फाइव पर पहुंचोगे आप बोर्ड एग्जाम के लिए कम्प्लीटली प्रिपेयर हो चुके होंगे, क्योंकि हर तरह के, हर लेवल के क्वेश्चंस हम कर चुके होंगे। आपको थोड़ी सी भी नर्वसनेस और वो जो एड्रेनलिन रश वाला क्वेश्चन था ना, वो तो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आसानी से बैठने के लिए एग्जाम के टाइम पर आपको ये काम करना ही पड़ेगा।
ठीक है, मिलते हैं बच्चों, कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you so much, thank you. PPT Telegram पे मिल जाएगी आपको। Thank you.